नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Tapasya Annual Preparation प्रोग्राम के फिफ्टीएथ सेशन में। हाफ सेंचुरी आज पूरी हो जाएगी। आज हम बात करेंगे भारत नेपाल तनाव की, India Nepal issue tension on the borders. मैं हूं Sandeep Manudhane और once again I welcome you to the Tapasya annual preparation. उम्मीद करता हूं अभी तक के सारे सेशन आपने अच्छे से देख लिए हैं, पढ़ लिए हैं, सीख लिए हैं। आज हम भारत नेपाल की जब बात करेंगे तो हम सिर्फ Kalapani डिस्प्यूट की बात नहीं करेंगे, हम उससे जुड़े सारे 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 मुद्दे पढ़ेंगे, पूरी ज्योग्राफी पढ़ेंगे, पूरी हिस्ट्री पढ़ेंगे, ताकि आपको किसी भी प्रकार का क्वेश्चन कभी भी कोई पूछे आपके पास उत्तर होना चाहिए। This will be useful for professionals and exam aspirants both. Bharat Nepal तनाव। दोस्तों, ये हमारा तपस्या का प्रोग्राम है जिसमें हम आप तक Syllabus कॉन्सेप्ट्स, गवर्नमेंट schemes और प्रीलिम एमसीक्यू लगातार लाते हैं। अच्छे से पढ़िए, चीज़ों को सीखिए, बहुत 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 आपको फायदा होगा। तो याद रखिएगा, जब हम बात करते हैं Syllabus कॉन्सेप्ट की, तो ये जो आज हम पढ़ रहे हैं दोस्तों यहाँ पर, ये Syllabus कॉन्सेप्ट ही है। नेपाल भारत का जो विवाद चल रहा है, जो PDF मैं आपको आज दूंगा उसमें गवर्नमेंट schemes भी होंगी और Prelims MCQ प्रैक्टिस भी होंगी। तो आज हमारे 500 क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे। 500 काफी अच्छा नंबर होता है दोस्तों। रमन बूल चंदानी भोपाल से बड़ा प्यारा testimonial भेजते हैं। आपने बताया, ये पूरा testimonial है उनका दो पार्ट्स में, कि कितने तरह से आपको PT education और PT's IAS Academy से लाभ पहुंचा। He has been with us for a very long time. I wish you all the best Raman, आपने बहुत दिल से लिखा है और ये प्यारा सा बच्चा भी ऐसा लग रहा है कि भैया आप सारे वीडियो देखना शुरू कर चुका है। आप सभी को, पूरे परिवार को बहुत बहुत शुभकामनाएं। सभी बच्चे इसे पढ़ के समझिए कि किस प्रकार से स्टूडेंट्स अलग अलग एग्जाम्स क्लियर करते हैं, एक बार वो हमारे रिसोर्सेज को यूज करें तो। So God bless you, God bless the family. Wonderful. Soni Sharma Jamshedpur से लिखती हैं, hello sir, I am an electronics engineer working in ISWP Tata Steel और वोकेबलरी वीडियो से देखना शुरू किया और काफी मजा आ रहा है, ल्यूसिड एक्सप्लेनेशन है। Thank you Soni, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। तो ये थे हमारे आज के दो स्टार्स। आप भी तुरंत testimonial लिखिए, टीम को अच्छा लगता है। तपस्या के टेस्टिमोनियल्स में अभिषेक अरोरा अहमदाबाद से, परवीन कुमार मुंबई से और शिवांगी तनेजा उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई हैं। खूब पढ़िए और जीवन में खूब आगे बढ़िए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। भारत नेपाल तनाव पर आज जो मैं आपसे बात करूंगा, this will be a very very good primer for all beginners. जितने भी लोग इस विषय को आज बिल्कुल जीरो से पढ़ना शुरू कर रहे हैं, तो आपको एकदम जीरो से पढ़ाएंगे, एकदम उंगली पकड़ के पढ़ाएंगे, आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपको कुछ भी नहीं पता इस इश्यू के बारे में और वहीं से हम पढ़ाई शुरू करेंगे।
ये रहे हमारे एजेंडा के बारह बिंदु, एक बार नजर घुमा के देख लीजिए। These are the twelve points on which I am going to tackle the India Nepal issue. इससे पिछली क्लास में मैंने तपस्या के 49 सेशन में इंडिया चाइना पे बात की थी। बहुत अच्छा लगा आप लोगों को सेशन, मुझे बहुत खुशी है। भारत चीन का विवाद तो अभी तक सुलझा नहीं है और चीन ने ऐसा कहते हैं कि भारत की काफी सारी जमीन पर अपने सैनिक बिठा दिए हैं। भारत खदेड़ तो देगा ही उन्हें बाहर, लेकिन अभी तक उसका कोई समाधान निकला नहीं है, तो वो मुद्दा लिंगर ऑन कर रहा है। भारत Nepal के मामले में क्या है उस पर हम अभी चर्चा करेंगे। तो ये हैं बारह बिंदु, एक एक करके मैं इन्हें कवर करूंगा, लेकिन पहले पांच मिनट हमें बिताने होंगे हमेशा की तरह, क्योंकि ये टॉपिक्स ऐसे हैं कि जिसमें मुझे सपोर्टिंग मटेरियल लाना ही पड़ता है। नॉर्मली I avoid it क्योंकि ये वन टू वन हमारा एक डिस्कशन होता है, लेकिन भारत चीन हो या भारत Nepal हो, विदाउट सपोर्टिंग मटेरियल हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे। तो फिर से गूगल अर्थ, गूगल मैप भी आएंगे, सारा डेटा भी आएगा। तो आइए पहले डेटा पे नजर डालते हैं। बहुत सारा डेटा है आज। भारत, चीन और Nepal तीनों के मुद्दे आपस में उलझ गए हैं। आप शी जिनपिंग को देख रहे हैं, KP Sharma Oli को देख रहे हैं। ये एक सिंप्लीफाइड वर्जन मैप है उस क्षेत्र का जहां आज दिक्कतें चल रही हैं। सच मैप्स ऑलवेज हेल्प, काफी सिंप्लीफाइड हैं तो चीजों को एक बार फर्स्ट लेवल पे समझने में मदद होती है। हमने जब चीन के बारे में बात की थी तो हमने इस क्षेत्र पर फोकस किया था। आज हम स्पेसिफिकली इस क्षेत्र पर फोकस करेंगे, Kalapani क्षेत्र। समझ में आ गई बात? ट्राई जंक्शन ट्रबल इसे कहा जाता है, जो कि Kalapani से संबंधित एक झगड़ा चलता चला जा रहा है, क्योंकि माउंट कैलाश अर्थात भगवान शंकर का घर कैलाश पर्वत पे जाने के लिए और मानसरोवर झील तक जाने के लिए, जिनका चार अलग-अलग धर्मों में बहुत महत्व है, यही रास्ता अपनाया जाता है। ये एक रास्ता, इसके अलावा दो रास्ते और हैं, एक काठमांडू से होकर और एक सिक्किम से होकर, वो भी आज हम पढ़ेंगे। और यह है वो क्षेत्र जिसको लेकर सारी समस्या बनी हुई है। हमने उसमें जूम इन किया है। दरअसल झगड़ा यह है कि यह Kalapani नदी, काली नदी निकलती कहां से है, उसका स्रोत क्या है, क्योंकि सैकड़ों साल पहले एक एग्रीमेंट हुआ था अंग्रेजों और नेपालियों के बीच में कि Kalapani के पश्चिम में जो कुछ होगा वो भारत का होगा, Kalapani के पूर्व में, काली नदी के पूर्व में जो कुछ होगा वो Nepal का होगा। तो सवाल और झगड़ा यह है कि आखिर वो नदी है कहां, और वो शिफ्ट होती रहती है, तो वो नदी की लोकेशन ही सारी झगड़े का स्रोत है। देखेंगे उसको बारीकी से देखेंगे। 2019 में भारत का नया राजनीतिक नक्शा आया, वो लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा है, और उस नक्शे में ये जो हिस्सा सामने आया उसको लेके Nepal में हलचल मच गई। तो ये Nepal के अखबार में क्या छपा वो आप देखिए। उनका कहना यह है कि इस मैप में आपने ये नाम ही हटा दिया, और अगर ये नाम आपने दिया होता तो ये पूरा क्षेत्र आपको Nepal को देना होता, ऐसा उनका आरोप है जो कि सही नहीं है। वो देखेंगे हम कैसे। आपको लॉजिक समझ में आ गया ना? इसी नक्शे में मैंने इस हिस्से पे जूम इन कर दिया है अब, ताकि आपको इस क्षेत्र की पूरी पूरी ज्योग्राफी समझ में आ जाए। So this is our contested area. I hope this is very clear. Tri junction area इसी को कहते हैं। ट्राई जंक्शन अर्थात तीन देशों की सीमाएं जहां आकर मिलती है। दुनिया में लगभग पौने दो सौ के आसपास ऐसे ट्राई जंक्शंस हैं। ये India Nepal China tri junction है। ऊपर पीआरसी है, यहां Nepal है और लेफ्ट में आपको भारत दिख रहा है। और पूरे Nepal का नक्शा भी आपको दिख रहा है। Nepal जिसमें नीचे की तरफ पूरा तराई का क्षेत्र है, हाई ग्रासलैंड, उसके बाद हिली रीजन है और उसके बाद फिर हाई माउंटेनस एवरेस्ट वाला क्षेत्र है पूरा। दुनिया की सबसे बड़ी चोटियां Nepal में हैं, इंक्लूडिंग एवरेस्ट। ये Nepal के अखबारों में छपा हुआ एक थ्री डायमेंशनल नक्शा है कि भाई ये क्षेत्र भारत ने बेवजह हमसे ले लिया नए नक्शे में, ये उनका आरोप है। तो हम देखेंगे कि वो आरोप सही है या नहीं। और जैसा मैंने आपसे कहा, फोकस कीजिएगा Kalapani नदी को, क्योंकि इसके पूर्व में जो है वो Nepal का होगा और पश्चिम में जो होगा वो भारत का होगा। ये भारत का दावा है। उस पर Nepal का दावा जो है ये कि Kalapani नदी शुरू कहां से होती है, बात वो होनी चाहिए, और वो कुथी यांगती से शुरू होती है, ये उनका दावा है। तो उस केस में आप इसको ओरिजिनल स्रोत को क्यों नहीं मान रहे? ये हैं सारे इसके ज्योग्राफी से जुड़ी हुई बातें। समझ में आया? बड़ा बारीक है ये डिबेट। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का जो रोड इनॉग्रेट किया वो था रूट थ्री मानसरोवर यात्रा का। वो रोड आपको यहां पर दिख रहा है। Lipu Lekh पास तक ले जाने वाली जो सड़क है उसका उद्घाटन हुआ और इसी के बाद झगड़े शुरू हो गए। चीन के मामले में भी हमने देखा था, दारबुक श्योक दौलत बेग ओल्डी सड़क 255 किलोमीटर की जब बनी और उससे जो स्पर्श निकलने शुरू हुए LAC की तरफ, उसके बाद चीन भड़का था। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट्स का काफी लंबा रिश्ता है। ये तो खैर रूट थ्री है, लेकिन दो और रूट भी हैं। रूट वन जो है वो वाया सिक्किम जाता है, मानसरोवर यात्रा की बात कर रहा हूं, और रूट टू जो है वो वाया काठमांडू लासा होके जाता है। तो तीन तरीकों से आप कैलाश मानसरोवर यात्रा पूरी कर सकते हैं।
जैसा मैंने कहा मैं आपको पूरा कवरेज दूंगा, कुछ भी छूटेगा नहीं, इसलिए डीप रिसर्च करके हम लाते हैं, आप भी अपनी तरफ से पूरा एफर्ट लगाइएगा। यह है गंगा और उसकी सहायक नदियां, सब आपके सामने है पूरा। ये येलो कलर में जो आपको दिख रहा है दोस्तों, ये पूरा गंगा नदी का बेसिन है। रिवर बेसिन का मतलब होता है कि उस क्षेत्र में गिरने वाला पानी उसी एक नदी और उसकी ट्रिब्यूटरीज में जाएगा। बेसिन का मतलब ये होता है। ऊपर आपको पर्पल में यारलुंग सांगपो का दिख रहा है, यानी कि ब्रह्मपुत्र नदी का, वो पूरा उसका बेसिन है। नीचे ग्रीन में आपको मेघना पद्मा बेसिन दिख रहा है, वहां कुछ भी गिरेगा तो वो उन्हीं नदियों में जाएगा। इस तरह से बेसिन्स होते हैं। समझ में आ गया आपको? बेसिन को आप सब बेसिन में डिवाइड भी कर सकते हैं। जैसे आपको गंडक नदी Nepal में जाती दिख रही है तो वो काली गंडकी का पूरा बेसिन वहां मिलेगा। ये Nepal के रिवर का पूरा पूरा नक्शा है, इसमें भारत इंक्लूडेड नहीं है। अब नदी ओरिजिनेट कहां से हुई वो अलग बात है, लेकिन जो नदियां यहां से बह रही हैं वो आपके सामने है। इस क्षेत्र में आज झगड़ा चल रहा है, सुदूर पश्चिम कहते हैं दोस्तों इसको, फार वेस्टर्न। ये Nepal की राजनीति की पूरी कहानी आपको हम पढ़ाएंगे, किस प्रकार से वो Nepal की राजनीति में क्या-क्या परिवर्तन हुए। और आज खड़ग प्रसाद शर्मा ओली वहां के पहले प्राइम मिनिस्टर 2015 के संविधान के तहत बने हुए। पीछे Nepal का नक्शा, Nepal का झंडा आपको दिखाई दे रहा है, अपर हाउस लोअर हाउस है। यह आखिरी शाही परिवार जिसके युवराज ने ही असॉल्ट राइफल से सबको भून दिया। शादी को लेकर विवाद था, उसमें पूरा परिवार ही खत्म हो गया और उसके बाद मोनार्की समाप्त हो गई। यह हमने आपको भारत चीन के समय भी दिखाया था, यह काफी सामयिक है, रेलेवेंट है, इसलिए सोचा आज फिर दिखा दें। और यह है एम्पायर ऑफ the Gorkhas, जो ओरिजिनल Nepal था, उसकी पूरी हिस्ट्री आपको थोड़ी देर बाद में पढ़ाऊंगा, which was a much larger country than it was today. लेकिन धीरे धीरे ये ब्रिटिशर्स से टक्कर में आने लगे तराई क्षेत्र में, और उसके बाद ब्रिटिशर्स ने उन्हें हरा दिया और फिर एक ट्रीटी हुई, सगौली की संधि, ट्रीटी ऑफ सगौली 1816 में, जिससे उपजा विवाद आज जीवित हो गया है। तो भारत ने नक्शा जारी किया तो तुरंत Nepal ने अपना खुद का नक्शा जारी कर दिया। Nepal को नक्शा ये नेपाली भाषा में है और ये 2020 में नक्शा जारी हुआ जिसमें Nepal ने यह क्षेत्र खुद के लिए दावा ठोक दिया जो भारत ने अपने में दिखाया है। बात समझ में आ गई? और Nepal में यह मुद्दा बहुत ज्यादा गंभीर है। तो यह है वो ट्राई जंक्शन क्षेत्र जो Nepal अपने नक्शे में दिखाता है और यह है भारत का नक्शा जिसमें यह भारत का हिस्सा है। मैंने दोनों नक्शे पैरेलल में आपको दिखा दिए हैं। तो यही सब रिसर्च करने में, आप तक बेस्ट डेटा लाने में बहुत समय लगता है, बहुत मेहनत लगती है टीम की। तो आपकी तरफ से सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दुनिया तक पहुंचाइए और हमारी यूट्यूब मेंबरशिप का, प्रीमियम मेंबरशिप का हिस्सा बनिए, मंथली मेंबरशिप लीजिए, आपको बहुत मजा आएगा। वहां भी बड़े प्रीमियम हम कंटेंट देते हैं। तो Nepal का दावा और भारत का दावा पैरेलल में दिखा दिया मैंने आपको।
तो लिम्पियाधुरा, Kalapani, Lipu Lekh पास, ये है वो जहां झगड़ा चल रहा है, Kalapani क्षेत्र। 2015 में मधेसी आंदोलन के चलते ब्लॉकेड हुआ था, जिसकी वजह से Nepal भारत से बहुत दूर हो गया उसके बाद, और पूरी तरह से चीन की गोद में जाके बैठ गया। भारत ने लगातार इस बात का खंडन किया है कि हमने कोई ब्लॉकेड किया, उन्होंने कहा यह आपका इंटरनल मैटर है, लेकिन नेपाली वैसा नहीं मानते। तो भारत Nepal के रिश्तों में जो खटास आई, दरार आई, वो 2015 के ब्लॉकेड इशू के बाद आई, जिसमें आपको मधेशी, लिम्बुवन, थारूहाट, ये सब चीजें कलर में दिखाई जा रही हैं। ये पूरा हिमालयन रेंजेस हैं। ये तराई क्षेत्र है Nepal का, फिर हिली रीजन, फिर माउंटेन रीजन। ये भारत में तराई क्षेत्र कहां तक आता है वो भी बता रहे हैं आपको। ये सब बड़ी घासों का क्षेत्र है। और ये पहले सिल्क रोड चला करता था हजारों सालों तक, जिसने बहुत सारी सभ्यताओं को जोड़ने में मदद हासिल की थी या मदद की थी। ये Nepal सरकार का आधिकारिक वक्तव्य, जिसमें वो काफी भड़के हुए हैं। और ये Nepal के पर्सपेक्टिव से जनवरी 1816 से लेके आज तक की पूरी कहानी, जो लोग गहराई में जाके पढ़ना चाहते हैं उनके लिए। और सीआईए का 1965 का मैप, जिसमें स्पष्ट रूप से Kalapani को भारत का हिस्सा बताया गया है। आपको बात समझ में आई? इसमें ये सीआईए, अमेरिका वाला सीआईए, उसका 1965 का मैप है जिसमें Kalapani को भारत का हिस्सा बताया गया है। I hope this is very clear. तो दोस्तों, यह है पूरी पूरी कहानी कि किस प्रकार से Nepal का यह विवाद हुआ है। अब हम स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं, इन सब चीजों को फिर से लौट के देखेंगे। गूगल अर्थ तो गूगल मैप में भी जाएंगे, काफी ज्यादा डेटा है तो समय तो लगेगा। I hope आपको एक first orientation of warming up अच्छी हो गई, बहुत ही बढ़िया। शुरू करते हैं Kalapani डिस्प्यूट से। तो दोस्तों, जब हम Kalapani डिस्प्यूट की बात करते हैं तो हम इस बात को समझें कि भारत और Nepal की बॉर्डर जो है, सबसे पहले तो वहीं से शुरू करें। भारत Nepal की पूरी पूरी सीमा जो है, हम उसको मान लें 1758 किलोमीटर लंबी एक सीमा है, जो लार्जली एक पोरस बॉर्डर है। पोरस बॉर्डर का मतलब है कि इसमें पूरे पर कहीं कोई फेंसिंग नहीं है, लोगों का आना जाना बड़ा आसानी से हो जाता है कई जगह। It's a porous open border. समझ में आ गया आपको? It is porous and it is an open border. और भारत और Nepal दोस्त रहे हैं हमेशा से। जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन हुआ अगस्त 2019 में भारत सरकार के द्वारा बहुत बड़ा निर्णय लेते हुए, और दो यूटीज बनाई गई। तुरंत उसके पश्चात नवंबर 2019 में भारत सरकार ने भारत का नया राजनीतिक नक्शा जारी कर दिया। So in August 2019 the government of India Reorganise Jammu and Kashmir state into two UTs, जो हमने पिछले सेशन में बहुत विस्तार में पढ़ा। And the new political map of India reflecting that change reality was issued in November 2019। समझ में आ गया आपको? तो जब यह नया नक्शा आया उसके बाद से नए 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 विवाद आने प्रारंभ हो गए। ये बात समझ में आई आपको? तो एक बार आपको वो नया नक्शा हम दिखा देते हैं। हम इस नए नक्शे की बात कर रहे हैं दोस्तों। थोड़ा सा आज मैं वो इंटरफेस भी बीच बीच में लूंगा ताकि बहुत ज्यादा आगे पीछे की टॉगलिंग से आप बच सकें। हम इसी नक्शे की बात कर रहे हैं जो 2019 में आया था। I hope that is very very clear. Excellent. तो वापस चलते हैं दोस्तों। वर्किंग फ्रॉम होम के बहुत सारे पर्क्स होते हैं जो कि <laughs> आप देख ही रहे हैं और समझ ही रहे हैं। तो अब हम चलते हैं वापस हमारे बिंदु पर जहां हम थे। कई जगह टॉगलिंग और इस तरह से चलना हमारे लिए अनअवॉइडेबल होगा, तो हमारे साथ बेयर करें। जैसे ही ये नया नक्शा जारी हुआ, इमीडिएटली चाइना की तरफ से भी स्टेटमेंट आया कि भाई अक्साई चीन को लेकर आप ये क्या बातें कर रहे हैं, और उसका नतीजा हमने फिर 2020 में देखा। काठमांडू से भी काफी ज्यादा चिल्ला पुकार की आवाजें आना शुरू हो गई। तो why was Kathmandu angry with us? मतलब Nepal हमसे क्यों नाराज हुआ? क्योंकि उत्तराखंड में हमने एक 372 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र जिसे Kalapani कहते हैं वो हमारे मैप में दिखाया। तो पूरा का पूरा Kalapani क्षेत्र जो दरअसल भारत का ही है, 372 स्क्वायर किलोमीटर का यह क्षेत्र है प्यारे दोस्तों। और Nepal उन्नीस सौ संतानवे के बाद से इस पे अपना दावा थोड़ा ज्यादा एग्रेसिवली दिखा रहा है, क्योंकि वहां की डोमेस्टिक राजनीति में बहुत कुछ बदला है, वो भी पढ़ेंगे। सभी एंगल्स बता दूंगा और आप अपना डिसीजन फिर खुद लें कि सही क्या गलत क्या। तो Kalapani का जो 372 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है वो हमारे नए नक्शे में आया भारत के, और आप जानते ही हैं सुदूर पश्चिम Nepal और तिब्बत के साथ ये ट्राई जंक्शन क्षेत्र है पूरा का पूरा। So this Kalapani is the tri junction. तो एक बार हमें थोड़ा सा अभी गूगल मैप पर, गूगल अर्थ पर यह क्षेत्र देख लेना चाहिए, यस और नो? तो आइए देख लिया जाए। तो ये रहा गूगल अर्थ। Kalapani क्षेत्र को हम थोड़ा इसमें देखना चाहेंगे, जूम इन कर लेते हैं। हमने आपके लिए मार्किंग पूरी कर दी है, बराबर से दिख ही रहा है आपको। Good good good. Lipu Lekh, Kalapani ये आपके सामने है। पैरेलल में गूगल मैप भी मैंने सिंप्लिसिटी के लिए यहां पे लगा रखा है। तो मैं जिस क्षेत्र में जा रहा हूं यहां ओपन है, आप देख ही रहे हैं उसको। और ये मैं इसमें जूम इन करता हूं तो यह है पूरा का पूरा Kalapani क्षेत्र दोस्तों, जो भारत का हिस्सा है। आप देख रहे हैं यहां पर यह है Kalapani क्षेत्र, Lipu Lekh पास, और यह है लिम्पियाधुरा। तो ये लिम्पियाधुरा, Kalapani, Lipu Lekh पास, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। ये रहा मानसरोवर झील और ऊपर भगवान शंकर का घर माउंट कैलाश। शंकर शिव भोले, उमापति महादेव, पालनहार परमेश्वर, विश्वरूप महादेव, जय शंकर शंभू। तो ये है वो क्षेत्र जिसकी हम बात कर रहे हैं। मैप में थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाता है देखना, इसलिए पैरेलल में मैप भी खोल लिया। और ये है हमारा गूगल अर्थ। आई बात समझ में दोस्तों? तो थोड़ा जूम इन करूंगा तो ये और बेटर दिखेगा। तो ये है पूरा का पूरा हमारा डिस्प्यूटेड क्षेत्र। भारत की तरफ से तो कोई डिस्प्यूट इसमें है नहीं। तो लिम्पियाधुरा, Kalapani, Lipu Lekh आपको बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है। ऊपर मानसरोवर झील भी दिख रही है और ऊपर माउंट कैलाश भी दिख रहा है और यहां पर भी दिख रहा है। इसके बाद अब कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यस और नो? Very good. और ये पिथौरागढ़ जिला दिख रहा है ना आपको उत्तराखंड का, बस बस बस, ये इंपॉर्टेंट है समझना। तो ये यहां पर हमारा एडमिनिस्ट्रेशन पिथौरागढ़ का चलता है। ठीक है जी, चलिए बहुत बढ़िया। वापस आते हैं हमारी इस पढ़ाई पर और अगला बिंदु लिखते हैं। आप अपने नोट्स इस हिसाब से बनाइएगा, 360 डिग्री पूरा कवरेज करने की एक अदद सी कोशिश है। सपोर्ट मिलेगा तो मजा आएगा, आगे और सेशंस बनाते रहेंगे आपके लिए। Kalapani का जो 372 किलोमीटर का एरिया है, स्क्वायर किलोमीटर का, याद रखिएगा लद्दाख की ही तरह यहां पर इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में आती है, वो पेट्रोलिंग करती है। यहां पर आर्मी नहीं करती है पेट्रोलिंग। तो Nepal की सभी पॉलिटिकल पार्टीज, वहां की जो रूलिंग कम्युनिस्ट पार्टी है वो, नेपालीज कांग्रेस है वो, सभी चिल्ला पुकार मचा रहे हैं कि आपने हमारी भूमि अपने खुद के नक्शे में कैसे दिखा दी। और सरकार भी वहां की चिल्ला रही है, लेकिन भारत का बड़ा स्पष्ट रुख है कि हमने कुछ भी इसमें गलत नहीं किया। यह बैटल जिसको हम कहेंगे Kalapani लिम्पियाधुरा Lipu Lekh ट्राई जंक्शन का झगड़ा, कई दशकों पुराना, ये कोई नया झगड़ा तो है नहीं। तो एक बार तीनों नाम यहां लिख दिए जाएं दोस्तों, ये ट्राई जंक्शन ही याद रखिएगा। Kalapani, लिम्पियाधुरा, मैंने अभी आपको मैप में इसीलिए दिखाए थे पहले, Lipu Lekh. अब तो आपको ये सारे नाम बड़े अच्छे से याद हो गए हैं। लद्दाख के केस में भी सारे नाम हमने बताए थे, वो भी आपको अच्छे से याद हैं। Kalapani, लिम्पियाधुरा, Lipu Lekh, ट्राई जंक्शन कहते हैं दोस्तों इसको, ठीक है। तो तीन देशों की सीमा यहां आकर मिलती है, चाइना, इंडिया एंड Nepal. ये ट्राई जंक्शन का नाम अच्छे से याद रहेगा। एग्जाम में किसी भी तरह डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछा जा सकता है। बहुत सारे एग्जामिनर भी हमारे सेशंस देखते ही होंगे। <laughs> तो रिवर कली जो है, या रिवर काली जो मैं बोलूंगा, काली नदी जो है प्यारे दोस्तों वो 3600 मीटर के ऑल्टीट्यूड पर है, तुंगता पर है, ठीक है जी। Kalapani टेरिटरी वहीं पर है और वो हमारे उत्तराखंड के पूर्वी सीमा में आती है और Nepal के सुदूर पश्चिम में आती है। तो ये काली नदी जो 3600 पर है, यहां पर हमारा Kalapani टेरिटरी है। Kalapani नाम वहीं से आया। और ये हमारा उत्तराखंड का पिथौरागढ़ जिला हो जाएगा प्यारे दोस्तों, और Nepal का ये धारचूला जिला होता है। Nepal कहता है कि ये मेरे धारचूला डिस्ट्रिक्ट का हिस्सा है जो मेरा सुदूर पश्चिम है। उन्होंने उसका नाम फार वेस्टर्न यानी कि सुदूर पश्चिम दिया हुआ है उस क्षेत्र का। मैंने मैप में आपको दिखाया भी था, ठीक है जी। अभी तक का क्लियर? बारीकी से एक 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 तार खोलेंगे इसका, कोई जल्दी नहीं है। I hope आपके पास भी इनफ समय है, नहीं तो सुपरफिशियली तो पांच मिनट में पढ़ाया जा सकता है। 8 मई को अचानक से आग लग गई, Nepal भयंकर नाराज हो गया। जब भारत के रक्षा मंत्री ने 8 मई 2020 को ऑफिशियली, फॉर्मली, आधिकारिक तौर पर एक 80 किलोमीटर का रोड जो उत्तराखंड को Lipu Lekh से जोड़ता है, बीआरओ का बनाया हुआ 80 किलोमीटर की नई मेटल्ड रोड उत्तराखंड को Lipu Lekh से जोड़ती हुई उद्घाटन कर दिया उसका। और जब यह हुआ तो Nepal को ऐसा लगा कि उसके सारे दावे हमेशा के लिए खत्म ना हो जाएं। ये समझ में आ रहा है आपको? ये एक बड़ा सामरिक महत्व का रोड है 80 किलोमीटर लॉन्ग का, और ये 17,000 मीटर की ऊंचाई पर जो बॉर्डर है, क्षमा चाहेंगे, ये जो ऊंचाई पर है वो डेटा को आप एक मिनट हटा दीजिए, गलत डेटा दे दिया मैंने। बॉर्डर के साथ चाइना में जो उत्तराखंड में है, इसको जब ओपन किया गया तो उन्होंने ये कहा कि, राजनाथ सिंह की बात कर रहा हूं, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के चलते हुए भी, उन्होंने अपनी ट्वीट में कहा था, जो मैंने ट्वीट आपको दिखाई, कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के चलते हुए भी और इतने खतरनाक लैंडस्केप में इतनी समस्याओं के बावजूद कैलाश मानसरोवर रूट को Lipu Lekh पास पर 17060 फीट पर जोड़ दिया है, जो कि बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो कैलाश मानसरोवर के पूरे पूरे रूट में बीआरओ का यह योगदान काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। तो राजनाथ सिंह जी का दावा क्या था उसमें? उन्होंने यह कहा कि इस रोड से अल्टीमेटली अब Lipu Lekh पास जो कि 17060 फीट ऊपर है, ऑल्टीट्यूड है उसकी मीन सी लेवल से, वहां तक जाने का रास्ता आसान हो जाएगा Lipu Lekh पास तक। और Lipu Lekh पास हमने आपको पहले दिखा भी दिया, बता भी दिया।
तो इससे बॉर्डर विलेजेस और सुरक्षा बलों के लिए कनेक्टिविटी बहुत सुधर जाएगी। समझ में आ गया? Nepal की जो सरकार है उसने 1998 में सबसे पहले यह सवाल उठाया था कि इस नदी के लोकेशन को लेकर डाउट है और हमारी टेक्निकल टीम को साथ में बैठकर इस मुद्दे को वंस एंड फॉर ऑल पूरी तरह से सुलझा लेना चाहिए। और Kalapani की जो टेरिटोरियलिटी है, जिसको आप कहते हैं कि उत्तराखंड के पूर्वांचल में है, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में है और हमारे सुदूर पश्चिम के धारचूला में है, इसके झगड़े को भी हमको सुलझा लेना चाहिए। तो एक बार फिर से जरा इसको देख लें। तो ये पिथौरागढ़ में हम कह रहे हैं कि Kalapani है और उनका कहना है कि ये तो हमारे धारचूला का क्षेत्र है। गूगल अर्थ में भी एक बार देख लीजिए। क्लियर? अच्छे से दिमाग में बैठता जा रहा है? Good good good, smart kids, definitely बैठेगा ही भाई, क्यों नहीं बैठेगा। जब उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध हुआ था तो Indian troops had occupied the Kalapani area. इस Kalapani क्षेत्र में भारत के सैनिक मौजूद थे 1962 इंडिया चाइना वॉर में, साइनो इंडियन वॉर में। Nepal had not raised any objection at all at that time. तो was it because Nepal had accepted the territoriality of India, और was it because Nepal was only being friendly towards India which was under attack from China at that time, और दिक्कत हो रही थी? ये तो अब बता पाना बहुत मुश्किल है। वो तो रॉयल फैमिली भी पूरी खत्म हो गई जो उस वक्त राज करती थी। और 1961 से 1997 तक Nepal के राजा ने कभी भी इस मुद्दे को उठाया ही नहीं था। लेकिन अचानक से 1998 के बाद Nepal की घरेलू राजनीति में यह मुद्दा बहुत यूजफुल हो गया। बात समझ में आ गई? भारत की पोजीशन क्या है कि जो काली नदी है वो इस Lipu Lekh पास के बहुत नीचे के सोतों में उसका उद्गम है। Kali originate in the spring much below the pass. और जो ट्रीटी थी सगौली ट्रीटी, वो नॉर्थ ऑफ दी स्प्रिंग के एरिया को तो डिमार्केट नहीं करती, लेकिन अगर बहुत पहले सौ डेढ़ सौ साल पहले के एडमिनिस्ट्रेटिव रेवेन्यू रिकॉर्ड्स को देखा जाए तो Kalapani भारत की तरफ यानी ब्रिटिश भारत की तरफ पिथौरागढ़ में उत्तराखंड में जो आज है गिना गया था। लेकिन समस्या यह है कि Nepal भी इसके जवाब में उस समय के कुछ ऐसे नक्शे प्रस्तुत कर देता है जिसमें Kalapani उसकी तरफ दिखाई देता है। तो इस वजह से यह झगड़ा अब बहुत ज्यादा बढ़ गया है और Nepal अपना कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना चाहता है।
और आज ही वो दिन है इनफैक्ट। तो दोस्तों अब इसको अभी तक जो हमने ये पहला बिंदु पढ़ा, इसे क्विकली मैं चार बिल्कुल सिंपल पॉइंट्स में समराइज कर देता हूं आपके लिए। Nepal का कहना यह है कि ये जो ट्रीटी ऑफ सगौली हुआ था, आगे इसको डिटेल में पढ़ेंगे, उसका एक आर्टिकल फाइव है, अनुच्छेद पांच, और ये हाउस ऑफ गोरखा और ब्रिटिशर्स के बीच हुआ था। ब्रिटिशर्स ने हरा दिया था Nepal को और Nepal के एक्सपांशन को रोक दिया था। ना तो सिक्किम की तरफ आगे एक्सपांशन हो पाया, ना वेस्ट में उत्तराखंड की तरफ एक्सपांशन हो पाया। तो जो अठारह सौ सोलह की ये संधि हुई ट्रीटी ऑफ सगौली, उसका आर्टिकल फाइव ये कहता था कि रिवर काली के पश्चिम के किसी भी हिस्से पर Nepal के राजा अब अपना कोई भी दावा कभी नहीं ठोकेंगे। दावे को ठोकना ही कहते हैं भाई। He is not going to make any claim on the areas west to the river Kali. समझ में आ गया? अब Nepal का आज ये कहना है कि ठीक है ना, हम का मना कर रहे हैं, लेकिन जो मेन सोर्स है रिवर काली का, ये Nepal का मेन आर्ग्यूमेंट है, उस सोर्स को तो आप समझो। इसीलिए मैंने आपको वो चार्ट दिखा दिया कि नेपालियों का क्या दावा है कि जो रिवर काली का मुख्य स्रोत है पूर्व में, वो है कुथी यांगती में, और अगर आप इसको मानते हैं तो फिर वो पूरा का पूरा Nepal का हिस्सा हो जाता है। अब ये तो भैया रिवर एक्सपर्ट्स और जियोलॉजी एक्सपर्ट्स का फील्ड हो गया पूरा का पूरा, वो भी कई बरसों से इस पे बात कर रहे हैं, लेकिन कोई नतीजा ही नहीं निकला है। अब तो नदी माता ही प्रत्यक्ष प्रकट होकर बता दे कि भैया मैं कहां से उद्गम हो रही हूं, तो ही सुलझेगा ये। तो सोर्स ऑफ रिवर काली, इनका कहना है कि पूर्व में इसका ट्रू सोर्स कुठी यांगती में है, जिसके बाद after the infall of the Kalapani river takes the name of Kali, और कुठी रिवर है the south easterly coast to the junction. और इनका कहना है कि political map of India river Kali का रास्ता तो दिखाता है, लेकिन काला पानी तक की जमीन आपने हमसे ले ली। रिवर काला पानी तक के दोनों अलग अलग हैं, रिवर काली और रिवर काला पानी। और इसलिए नेपाली चिढ़ गए हैं कि भारत ने जबरदस्ती नए नक्शे में, भारत ने मना कर दिया, भारत ने कहा बिल्कुल गलत दावा है आपका, और हमारे पास पुराने मैप पर वो सीआईए का मैप भी देख लो, वो तो मैं लेकर आया हूं अलग से। चार सौ स्क्वायर किलोमीटर का एरिया Nepal का भारत ने ले लिया, ऐसा उनका दावा है, जिसमें लिम्पियाधुरा, Lipu Lekh, Kalapani क्षेत्र सब ले लिया, इसीलिए वो यहां मैंने अलग से लिख के बताया था। तो ये कौन सा वाला क्षेत्र है? ये नेपालियों का दावा है, ये वाला क्षेत्र है। समझ में आ गई बात आपको? ये क्षेत्र आपने जबरदस्ती ले लिया। एक बार इसमें भी देख लीजिए, तो यहां आप देख रहे हैं दोस्तों, इस क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। जूम इन करके दिखा दे, लिम्पियाधुरा, Kalapani, Lipu Lekh, वो ट्रायंगुलर क्षेत्र दिख गया अच्छे से, बढ़िया, ये है वो क्षेत्र।
I hope this is very very clear. कोई डाउट इसमें, कहीं कोई शक? Totally clear. Working from home के अपने पर्क्स जो होते हैं बड़े जबरदस्त होते हैं साथियों। चलिए एक्सीलेंट, अब एक स्टेप आगे चलते हैं और अभी तक हमने जो पहला बिंदु कवर किया है वो आपको पूरी तरह से समझ में आ गया तो ठोको ताली, बोलो संदीप सर जिंदाबाद, सर मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया, बारीकी से घुस घुस के हम पढ़ रहे हैं और ये स्कॉलरली स्टडी हो रही है। हाँ बिल्कुल, हमारे साथ तो स्कॉलरली स्टडी होगी यार, तपस्या में तो हम गहराई में ही जाते हैं और आपको हर एग्जाम में पर्सनल लाइफ में बहुत यूजफुल रहेगा सब कुछ। सर पर्सनल लाइफ में ये कैसे काम आएगा? अरे इंप्रेशन झाड़ने के। थ्री रूट्स टू कैलाश पर्वत। आइए भगवान महादेव के चरणों में थोड़ा पुष्प अर्पित कर कर आते हैं। तो कौन से तीन रूट हैं कैलाश पर्वत तक जाने के, वो अब हम समझना चाहेंगे। Route one, route two, route three, ठीक है, तीन रूट्स हैं, तीनों बता देता हूं और उसके बाद आपको मैं पहले भी दिखा दिए थे, अभी फिर से भी दिखा दूंगा। जो पहला रूट है, कई लोग रूट को राउट भी बोलते हैं, मुझे रूट ही पसंद है यार भाई, माफी चाहूंगा राउट नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि राउट से वो आर ओ यू टी वाला बड़ा खतरनाक शब्द याद आता है। एक है भैया सिक्किम रूट, आप वाया सिक्किम जा सकते हैं, इसके लिए भी चाइना की परमिशन तो लगती है फाइनली। तो जो सिक्किम रूट हम कहते हैं, पहले आप दिल्ली से बागडोगरा जाइए, वो है। तो ये रूट कैसे शुरू होता है? दिल्ली से सबसे पहले आपको जाना पड़ता है दोस्तों बागडोगरा। अभी तो खैर आप फ्लाइट लेने के मूड में नहीं होंगे। कोरोना के बारे में आपको सिर्फ इतना बता दूं दोस्तों, काफी तेजी से फैल रहा है, इन्फेक्शंस फैल रहे हैं, मौतें बहुत तेजी से हो रही हैं और हमारी सरकारें भी जूझ रही हैं, कोशिश कर ही रहे हैं सब, लेकिन कहीं ना कहीं कोशिशों में कमी तो दिख ही रही है। अब वैक्सीन जब तक नहीं आती, दवाइयां जब तक नहीं, दवाइयां हमेशा हेल्दी लोगों को दी जाएंगी, दवाइयां हमेशा बीमार लोगों को दी जाएंगी, वैक्सीन हमेशा हेल्दी लोगों को। कब आएगी देखते हैं, कोई पक्की दवाई तो आई नहीं, पक्की वैक्सीन तो आई ही नहीं है। I have only one request to all the students here, December 2021 तक बहुत सावधान रहना, बस इस चीज को ध्यान रखो और आप एकदम सुरक्षित रहोगे। हाँ, उसके पहले वैक्सीन और दवाइयां आ गई तो ये तारीख पीछे आ जाएगी, अदरवाइज दिसंबर 2021 तक खुद को बचा लो। केयरफुली लेना मेरी बातों को, लेफ्ट राइट सेंटर, कोई फालतू के वीडियोस देख के कोई दूसरी राय मत बना लेना, विज्ञान ये कहता है, बाकी फिर तुम्हारे ऊपर है। तो ये ग्यारह सौ पचास, एक हजार एक सौ पंद्रह किलोमीटर दिल्ली की ये फ्लाइट लोगे, वहां से फिर 1665 किलोमीटर सड़क से ट्रेवल करोगे आप, मतलब वाकई में श्रद्धा अच्छी होनी चाहिए भैया। तो ये रूट वन चल रहा है, ठीक है, काफी लंबा रूट है। और उसके बाद आपको पैदल तिरयालीस किलोमीटर जाना पड़ेगा।
समझ में आ गया? तब जाकर प्यारे दोस्तों आप पहुंचेंगे मानसरोवर, कैलाश मानसरोवर। और ये टोटल जो 1665 है इसमें से केवल 175 ही भारत में है, बाकी का सब बाहर है। यह है पहला रूट जो वाया सिक्किम होता है। समझ में आ गया पहला रूट आपको? अब एक दूसरा रूट और है जो आप Nepal से ले सकते हैं। Nepal वाले रूट के लिए पहले आप जाएंगे काठमांडू, जो दिल्ली से प्यारे दोस्तों काठमांडू की अगर मैं बात करूं तो 1150 किलोमीटर है। आप पहले काठमांडू पहुंच गए, उसके बाद आपको फ्लाइट्स और रोड ट्रैवल का कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा, वो पड़ेगा 1940 किलोमीटर, या दो फ्लाइट और एक हेलीकॉप्टर 755 किलोमीटर, या टोटल रोड ट्रैवल 840 किलोमीटर। तीन तरीके से जा सकते हैं, लेकिन इसमें जाने का एक परिवर्तन यह होता है कि ये 43 किलोमीटर बाय फुट एलिमिनेट हो जाती है। और अब हम आते हैं हमारे तीसरे रूट पर प्यारे साथियों, जिसको लेकर 2020 में झगड़ा हुआ है। वो झगड़ा क्या है वो बता देता हूं आपको। तो ये रूट थ्री का ही सारा का सारा जो प्रॉब्लम चल रहा है प्यारे दोस्तों, 2020 का new route by road to Pithoragarh 490 kilometre from Delhi. तो दिल्ली से आप जाएंगे सबसे पहले पिथौरागढ़, ये कितना हो जाएगा प्यारे साथियों? 490 किलोमीटर। इसी को लेके अभी Nepal भड़का हुआ, मैं जानता हूं ये थोड़ा ज्यादा माइक्रो डिटेलिंग हो रही है, अब कर ही रहे हैं तो ढंग से कर ही लेते हैं, बोर तो नहीं हो रहे हो भैया। पिथौरागढ़ आप जाएंगे 490 किलोमीटर, वहां से 130 किलोमीटर, ये बहुत अच्छे से रूट समझ लेना, यही है सारा सबसे इंपॉर्टेंट रूट। उसके बाद आप जाएंगे 130 किलोमीटर बाय रोड, समझ में आ गया। और प्यारे दोस्तों उसके बाद आप जाएंगे 79 किलोमीटर या 5 दिन foot trek from Ghatiabgarh to Lipulekh pass. तो ये 79 किलोमीटर होगा, यानी कि 5 दिन घाटियाबगढ़ से Lipu Lekh पास तक। और ये जो सड़क बनी उस पर Nepal भड़क गया। अब एक बार इंटरनेशनल बॉर्डर चाइना की पार कर ली, फिर चीनी तरफ 5 किलोमीटर आपको जाना पड़ेगा, जिसके बाद 97 किलोमीटर एंड 43 किलोमीटर की फुट यात्रा होगी आपकी। तो अब 5 किलोमीटर इसके बाद, उसके बाद आप इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस कर लेंगे और उसके बाद प्यारे दोस्तों आपको जाना पड़ेगा road journey 97 kilometre and 43 kilometre of foot. ये आप अच्छे से एक बार दिमाग में बिठा लीजिए।
Totally clear? तो अब मैं आपको एक बार फिर से ये तीनों रूट्स दिखा देता हूं ताकि एकदम क्लियर हो जाए आपको। ये है रूट थ्री जो मैंने अभी पढ़ाया ना आपको, देख लो एक बार और दिमाग में बिठा लो कि यस सर क्लियर हो गया। इंटरनेशनल बॉर्डर पार करने के बाद आप आगे जाएंगे Lipu Lekh के, वहां पे चाइना शुरू हो जाएगा, यानी टिबेट ऑटोनॉमस रीजन, टार। क्लियर है बेटा? और ये हमारा रूट वन और रूट टू, पहला रूट वन जो है वो वाया सिक्किम है जो मैंने आपको बताया, सबसे लंबा रूट दिखाई दे रहा है ये। और ये है रूट टू जो आपको वाया काठमांडू दिखाई दे रहा है। हो गया क्लियर? तो इस प्रकार आप भगवान शंकर के चरणों में पहुंच ही जाओगे, ऐसे नहीं तो वैसे। चलिए, तो ये बहुत बढ़िया हो गया, तीनों रूट हमने बहुत अच्छे से देख लिए। और सारा झगड़ा जो है वो इस रूट पे से शुरू हुआ साथियों। जैसे ही ये सड़क बन के तैयार हुई तो Nepal को ऐसा लगा कि भाई उसकी सोवरेन टेरिटरी में आपने दावे कर दिए हैं, बस ये है सारी बात। तो I hope three routes to Kailash पर्वत पूरी तरह से क्लियर है। अब तो भगवान शंकर ही थोड़ा सा रास्ता दिखाएं और ये पूरा झगड़ा पुराने दोस्तों के बीच का खत्म करवा दें, यही हमारा निवेदन होगा भैया। शंकर शिव भोले, उमापति महादेव, पालना परमेश्वर, विश्वरूप महादेव। अब आ जाते हैं ज्योग्राफी ऑफ the dispute में, थोड़ा और बारीकी में जाना है हमको। इस पूरे विवाद का जो भूगोल है उस भूगोल को समझ लेते हैं। तीनों रूट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गए I hope. अब जैसे जैसे हम गहरे में जाएंगे आपको बड़ा मजा आएगा दोस्तों, बहुत सारी चीजें आपको यहां सीखने को मिलेंगी। अब हम ज्योग्राफी में जा रहे हैं, जो हमने थोड़ा सा अभी तो देखा ही है। Lipu Lekh पास बताऊंगा, रिवर की कहानी बताऊंगा, तराई जंक्शन बताऊंगा, ट्राई जंक्शन बताऊंगा, सब कुछ देखेंगे। तो आइए ज्योग्राफी ऑफ द डिस्प्यूट से शुरू करते हैं कहानी। जैसा मैंने कहा, वर्किंग फ्रॉम होम के अपने बहुत सारे पर्क्स होते हैं प्यारे साथियों। ज्योग्राफी ऑफ द डिस्प्यूट में क्या होने वाला है, आइए शुरू करते हैं। ज्योग्राफी ऑफ द डिस्प्यूट में सबसे पहले हम देखेंगे प्यारे साथियों, Lipu Lekh पास एक बड़ा हाई माउंटेन पास है जो 80 किलोमीटर लंबी उत्तराखंड Nepal की बॉर्डर पर है, है ना। बारीकी से दिखाऊंगा एक एक चीज। उत्तराखंड और Nepal की 80 किलोमीटर वाली जो बॉर्डर रीजन आ रही है उसमें हमारा Lipu Lekh पास आता है। पास यानी कि दर्रा जिससे लोग पास होके जाते हैं माउंटेन्स के बीच में से। यह हमने पिछले लेक्चर में इंडिया चाइना के आपको अच्छे से बताया था। इसका हाईएस्ट पॉइंट है 20,280 फीट, तो ये वाकई में बड़ा हाई पास है भैया। और इसका लोएस्ट जो पॉइंट आता है Lipu Lekh पास का, दर्रे का, 11,980। ये थोड़ा सा आपको जीके के हिसाब से भी, ज्योग्राफी के हिसाब से भी याद रख लेना चाहिए। तो 2280 और 11,980 इसका हाई और लो पॉइंट है। और Nepal और भारत दोनों हमेशा बातचीत के जरिए इस विवाद को सॉल्व करने के फेवर में रहे हैं। यस और नो, टोटली क्लियर?
Nepal चाहता था, भारत भी चाहता है कि इसको बातचीत के जरिए सुलझाया जाए। सन 2000 में Nepal के प्रधानमंत्री गिरिजा प्रसाद कोइराला साहब अटल बिहारी वाजपेयी जी से मिले थे। यह मैं बात कर रहा हूँ सन 2000 की, लेकिन कुछ भी नहीं हो पाया। 2014 में वापस उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री से Nepal ने मुलाकात की, लेकिन कुछ भी आगे नहीं बढ़ पाया। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आपको बता दूँ जो शायद पता ना हो, चीन इस मामले में बिल्कुल भी Nepal के साथ नहीं खड़ा है। Lipu Lekh पास से जो ट्रेड होता है उसमें चाइना और भारत एक तरफ हो जाते हैं, Nepal तीसरी तरफ हो जाता। मतलब दुनिया में एक चीज है जिसमें भारत और Nepal, भारत और चीन एक तरफ है। The trade via Lipulekh pass is not to the liking of Nepal. Nepal को यह पसंद नहीं है भारत चीन का जो व्यापार Lipu Lekh पास से चलता है वो उस पर ऑब्जेक्ट करता है। बात समझ में आई आपको? 2020 में Nepal ने क्या कहा? Nepal ने यह कहा, यह मैं पहले आज पढ़ा चुका हूँ लेकिन रिपीट कर देता हूँ, कि ये जो नदी है ये तो लिम्पियाधुरा से निकलकर आती है जो कि Lipu Lekh के नॉर्थ वेस्ट में है। तो Kalapani हो, लिम्पियाधुरा हो, Lipu Lekh हो, ये इस नदी के पूर्व में है और धारचूला का हिस्सा है। और पुरानी संधि में यह बिल्कुल क्लियर था कि हम पश्चिम पर दावा नहीं ठोकेंगे, लेकिन इस नदी के पूर्व में जो कुछ है वो तो हमारा होगा ना। तो मतलब अब सब कुछ नदी के स्रोत पर झगड़ा आ गया। भारत का कहना है कि जो काली नदी है वो इस पास के बहुत नीचे के सोतों से पैदा हुई है और आपका यह दावा कि वो उसके नॉर्थ वेस्ट ऑफ Lipu Lekh से पैदा हुई है, यह बिल्कुल गलत दावा है। प्रॉब्लम यह हो गई कि 1816 की जो ट्रीटी ऑफ सगौली थी उसमें कहीं भी नदी के सोर्स की बात ही नहीं की गई है। हम इस क्षेत्र की बात कर रहे हैं दोस्तों, ये क्षेत्र, ये क्षेत्र और विशेष तौर पर यह Nepal के द्वारा छापा गया नक्शा। भारत कहता है बिल्कुल ही गलत नक्शा है ये। तो भारत का कहना है कि ये आप इसका जो स्रोत कुठी यांगती बता रहे हो ये बिल्कुल गलत है, ये इसके बहुत नीचे के स्प्रिंग्स में से हुई है and hence it is perfectly within our territory and you are actually claiming it which is wrong. आप बोल रहे हैं ये उसके ईस्ट में है इसलिए ये हमारे धारचूला में आएगा, सुदूर पश्चिम में, ये गलत है, ये आपके लिए वेस्ट में ही होगा। ये भारत का दावा है, ठीक है। और यही सीआईए का मैप भी बोलता है। I hope ये पोजीशन दोनों की क्लियर हो गई है, फिर से पढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अब दोनों ही ब्रिटिश युग के कुछ कुछ मैप ऐसे दिखा देते हैं कि जिसमें कंफ्यूजन है। एक तो ये अंग्रेज साउथ एशिया को ऐसा बर्बाद करके गए हैं, आज के जितने झगड़े चल रहे हैं साउथ एशिया में उनके बीच ये सारे अंग्रेज बोके गए। वो तो वहाँ आराम से बैठे हुए हैं ब्रेग्जिट करके, आराम से तो खैर नहीं बैठे हैं, कोविड के समय ब्रेग्जिट होना हैज बीन क्वाइट एन अभिशाप फॉर देम। अब यहाँ पर नदियों के क्या-क्या नाम हैं वो भी एक बार क्विकली कवर करवा देता हूँ, तो ज्योग्राफी का भी रिवीजन बहुत बढ़िया हो जाएगा। शारदा नदी यानी काली नदी यानी महानदी, महाकाली नदी, ये तीनों एक ही हैं। तो जब हम शारदा नदी की बात करते हैं तो अलग-अलग क्षेत्र में वही काली नदी है और वही महाकाली है। ये समझ में आ गया, Sharda, Kali, Mahakali. I hope that is clear. इसका ओरिजिन Kalapani में है, हिमालय में, जो कि 3600 मीटर ऊपर यानी 11800 फीट पिथौरागढ़ में। इस पर किसी को डाउट नहीं है। तो इसका स्रोत, इसका start is 3600 metre in Himalaya altitude, which is 11,800 feet in Pithoragarh, Uttarakhand. Nepal की पश्चिम सीमा पर यह बहती है और जाके गंगा की सहायक नदी घाघरा नदी में जुड़ जाती है। और इसका नाम काली नदी पड़ता दो स्ट्रीम्स के मिलन से गुंजी में, जब वो पहाड़ों से गुजरती है। और तनकपुर के ब्रह्मदेव मंडी के बाद वो तराई के प्लेन्स में चली जाती है, जहाँ उसे शारदा कहते हैं। तो तराई क्षेत्र बड़ा महत्वपूर्ण है, जो कि लो हाइट का हाई ग्रासलैंड का एरिया है पूरे Nepal का। बहुत बड़ा हिस्सा इसमें कवर्ड है। पॉपुलेशन की डेंसिटी भी यहीं पर सबसे ज्यादा है। मधेशी आंदोलन भी यहीं पर हुआ था और इसी को नेपाली में महाकाली नदी या काली गंगा उत्तराखंड में कहते हैं। क्लियर? तो दोस्तों अब ये तराई का क्षेत्र क्या है, यहाँ एक बार हमें हमारे मैप्स फिर से देखने पड़ेंगे। आइए जरा हमारे मैप्स पर पुनः नजर डाल लें। यह है तराई क्षेत्र Nepal का, बड़े ध्यान से देखिएगा। So this entire region is the Terai region. Population density यहाँ पर सबसे ज्यादा है, उसके ऊपर हिली और उसके ऊपर फिर माउंटेन है जहाँ इतनी आबादी नहीं है। और भारत का भी एक अच्छा खासा हिस्सा तराई क्षेत्र का हिस्सा है, ऊँची ऊँची घासों का हिस्सा है, लेकिन बहुत सारा इसमें से अब थ्रेटन्ड है। हालाँकि यहाँ पर यूनिक वाइल्ड लाइफ मिलती है। ये तराई का क्षेत्र समझ में आ गया आपको अच्छे से? Very good. क्षमा चाहूँगा, काफी सारी स्लाइड आगे पीछे करनी पड़ती है। This is the fastest and the easiest way, so please bear with me. Terai को हम low land region in northern India and southern Nepal बोल सकते हैं। The low land region in northern India and southern Nepal. यहाँ तक तो क्लियर है ना, कोई डाउट नहीं है यहाँ तक तो? Very good.
और ये शिवालिक हिल के south of the outer foothills of Himalaya जो हम कहते हैं वहां पर है। तो ये इंडो गैंजेटिक प्लेन जो भारत की सभ्यता का मूल मंत्र रहा है, शुरू से मूल उद्गम स्थल रहा है इंडस सिविलाइजेशन के पश्चात, सिंधु घाटी सभ्यता के कई सदियों तक बारिश न होने के पतन के पश्चात सिंधु सभ्यता जब समाप्त हो गई, उसके बाद हिंद गंगा के मैदानों में ही सभ्यता पनपी हमारी आगे। तो इंडो गैंजेटिक प्लेन्स के ये नॉर्थ में आएगा, it is very very clear. यहां पर आपको टॉल ग्रासलैंड मिलेंगे, स्क्रब सवाना, साल फॉरेस्ट, क्ले रिच स्वैम्प्स। Nepal में ये लगभग 34,000 स्क्वायर किलोमीटर है, यानी Nepal का लगभग 24% क्षेत्र तराई में है। आबादी यहां प्रोपोर्शनेटली ज्यादा है। समझ में आ गया। इसी क्षेत्र को पश्चिम बंगाल में दुआर कहते हैं, भूटान में भी दुआर कहते हैं और असम में भी दुआर कहते हैं, ईस्ट ऑफ ब्रह्मपुत्र में। विश्व के सबसे ऊंचे घास के मैदान आपको तराई में मिलेंगे। यहां तक का सब कुछ क्लियर। तो ये थी इसकी ज्योग्राफी। और ट्राई जंक्शन क्या होता है वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो एक बार पुनः हमने ये तीनों बिंदु कवर कर लिए। इससे पहले कि मैं contentious border road, Nepal and colonial British and 1962 war and aftermath में जाऊं, क्योंकि हम इसमें इतिहास में अच्छे लंबे गोते लगाने वाले हैं, एक बार फिर से हम थोड़ा सा इस क्षेत्र को देख लें। तो अब क्योंकि आपने तराई क्षेत्र क्या है वो समझ लिया है, तो आपके लिए इस मैप में उस चीज को मैप आउट कर पाना आसान होगा। तो Nepal का पूरा जो दक्षिण का क्षेत्र होगा दोस्तों, वो सारा का सारा तराई क्षेत्र होगा। समझ रहे हैं आप? तो ये है वो पूरा क्षेत्र Nepal में। This is the complete region, the Terai region. ये है वो पूरा क्षेत्र, टॉल ग्रासलैंड्स। और यहां अपेक्षाकृत माउंटेनियस रीजन आपको बहुत कम मिलेगा और पैरेलल में वो भारत में भी चल ही रहा है। समझ रहे हैं ना आप सारा तराई क्षेत्र कैसे और कहां? Very good. और जो 2015 में झगड़ा हुआ था मधेसी आंदोलन वाला, उस झगड़े में भी हम इसी क्षेत्र में लौट कर आएंगे। और उसके बाद से Nepal और भारत के रिश्तों में बहुत ज्यादा खटास आ गई। तो आपको घास दिख भी रही है भैया यहां पर। खैर anyway, we return to where we were and now we will take a look at the contentious border road and then Nepal and colonial British. आइए शुरू करते हैं उस सीमा सड़क की चर्चा से।
देखिए, सबसे पहले इस बात को हम समझें कि ये जितने भी बॉर्डर रोड्स हम बना रहे हैं, इनको सबसे पहले चाइना स्टडीज ग्रुप नाम के एक एक्सपर्ट समूह ने कंसेप्चुअलाइज किया था। भारत में एक समूह बनाया गया था चाइना स्टडीज ग्रुप। ये जो चाइना स्टडीज ग्रुप था, इसने 1990s में गंभीरतापूर्वक यह देखना शुरू किया कि इंडिया चाइना की बॉर्डर पे हमें कहां कहां कैसे कैसे सड़कों की आवश्यकता पड़ेगी, और इनकी जो पूरी रिपोर्ट आई उसको कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के हाईएस्ट लेवल पर क्लियरेंस मिला। इसके ऊपर तो कोई लेवल होता नहीं है, इसमें प्राइम मिनिस्टर खुद भी हैं, डिफेंस मिनिस्टर खुद भी होते हैं। तो चाइना स्टडीज ग्रुप के सारी रिपोर्टों को कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने 1999 में फाइनली हरी झंडी दे दी कंस्ट्रक्शन के लिए कि ठीक है, हमें हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करना होगा और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन सड़क बनाना शुरू करें। काफी साल बीत गए, 2017 का समय आया, डोकलम का विवाद हुआ, 70 दिनों तक चला। तब फिर से यह समझ में आया कि अभी तक तो ज्यादा सड़कें बनी ही नहीं है और हमें सड़क बनाने का काम और तेज करना होगा। And it was then that a lot of these road construction projects were pushed once again. और इतने सालों में यह पता चला कि अभी तक केवल 22 सड़कें बनके रेडी हुई थी, टारगेट इससे ज्यादा था। तो once again after 2017 there was a massive push given कि फटाफट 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 कंप्लीट किया जाए। तो जो ये 80 किलोमीटर की नई सड़क का उद्घाटन मई में राजनाथ सिंह साहब ने किया, पहली बात तो ये समझ लें कि ये लद्दाख से तो बहुत दूर है, वहां पर तो जिस सड़क से झगड़ा हुआ था दारबुक श्योक दौलत बेग ओल्डी 255 किलोमीटर की रोड, उस क्षेत्र का और इस क्षेत्र का कोई रिश्ता ही नहीं है आपस में। और ये वार्षिक कैलाश मानसरोवर यात्रा की रूट पर पड़ने वाली सड़क है जो उत्तराखंड के पिथौरागढ़ से निकलती है। Clear? Any questions about it? अभी तक के सारे नोट्स वगैरह आपको समझ में आ रहे हैं? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है भैया? Very good. जो Lipu Lekh पास है वो, वो पास है जहां से कैलाश मानसरोवर के जो पिलग्रिम होते हैं वो भारत से निकलकर चीन में जाते हैं ताकि वहां पर उस माउंटेन और लेक पर पहुंच पाए जो कि शिव का घर है। Lipu Lekh पास को ही हम ये कहेंगे दोस्तों LAC पे स्थित होना।
So Lipulekh pass is LAC, line of actual control between India and China. और ये जो सड़क बनाई गई है, ये सड़क सीधे सीधे Lipu Lekh पास तक ले जाती है, इसलिए ये हमारे लिए मिलिट्री के लिए भी, आईटीबीपी के लिए भी, ट्रेड कॉमर्स के लिए भी बड़ी महत्वपूर्ण है और ये Nepal भी समझता है। इसका अभी कुछ हिस्सा ब-, बनना बाकी है, लेकिन ये ब्रॉडली 90% रेडी है। और जितने भी रोड इस प्रकार LAC के साथ रहे हैं, चाइना ने उसकी तरफ हमेशा टेढ़ी नजर रखी है। पिलग्रिम्स के लिए लेकिन ये बहुत अच्छा हो गया। और जितने भी आईटीबीपी के हमारे ट्रूपर्स यहां पर हैं, इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस के Lipu Lekh में, वो वहां 1962 के बाद से चाइना की वजह से हैं, जो Kalapani में हैं, not because of Nepal. तो यहां पर it is because of China that IPBP has been, ITBP has been posted and not because of Nepal that ITBP has been posted. ये बात Nepal को भी पता है। तो वहां की डोमेस्टिक राजनीति में जो भूचाल आया, प्रधानमंत्री खड्ग प्रसाद शर्मा ओली, उन्होंने इस मामले को काफी गरमा दिया और एक नया मैप जिसमें भारत की टेरिटरी अपनी दिखा दी ताकि लोकल सपोर्ट उनको मिले उसके लिए, और फिर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए लंबी प्रोसेस को छोटा करने का तरीका ढूंढने की कोशिश की। तो उनका वही कहना है कि किसी भी कीमत पर हम Kalapani, लिम्पियाधुरा, Lipu Lekh एरिया को Nepal में वापस ले आएंगे। यह बड़ा डेडली डायलॉग होता है कि हम किसी भी कीमत पर हम खून की नदियां बहा देंगे, हम अपना खून बहा देंगे और हम इसको वापस ले आएंगे। प्यार मोहब्बत से बैठ के बात करो यार, ये खून बहाना क्या है, एट एनी कॉस्ट क्या होता है। तो जो हमने आपको पहले ये ट्राई जंक्शन का बताया था दोस्तों, उसको आप याद रखिएगा। उनका कहना है कि इस पूरे ट्रायंगुलर क्षेत्र को तो हम लेकर ही रहेंगे। ऐसी बातें कहने का शौक पॉलिटिशियंस को काफी होता है। लड़ने तो पॉलिटिशियन जाता नहीं है, वो तो वहां पे ट्रूपर जाता है, सैनिक जाता है। और प्यारे दोस्तों, उनका एक और गुस्सा इस चीज को लेके शायद रहा होगा कि 2015 में भारत का जो टैसिट, यानी बिल्कुल शांति से भारत ने आगे बढ़ के कुछ भी नहीं किया था, मधेशी आंदोलन को एक टैसिट सपोर्ट भारत की तरफ से नए संविधान बनने के पश्चात हुए विरोध प्रदर्शनों में था, उस पर भी ओली साहब काफी भड़के हुए हैं। I hope this is clear. अब आते हैं Nepal एंड कॉलोनियल ब्रिटिश पर। बहुत मजेदार इतिहास है, उस इतिहास की हम बात करेंगे। तो इससे पहले कि उस पर आए, आप सभी के लिए एक बार फिर से ये बॉर्डर रोड दिखा देना जरूरी है। तो ये रहा वो बॉर्डर रोड, अच्छे से देख लीजिए, इसकी बात कर रहे हैं।
ये रहा Lipu Lekh. यहीं से भारत चीन का व्यापार भी होता है और ये Nepal को नापसंद है। तो इस मामले में, और ये वो ट्वीट है जिससे आधिकारिक घोषणा हुई थी। कोविड था इसलिए सब कुछ वर्चुअल वर्ल्ड में ही चलता रहा, मास्क पहनकर। क्लियर? चलिए, we now commence a study of Nepal and colonial British. ये बहुत बढ़िया साउथ एशिया की एक हिस्ट्री है जो भारत के साथ जुड़ी हुई है, क्योंकि कब्जा भारत पर अंग्रेजों का ही था। लेकिन Nepal और इनके बीच जो कुछ हुआ वो बताने से पहले मैं आपको एक बार Nepal की पिछली 1000 साल की हिस्ट्री बताना चाहता हूं कि एग्जैक्टली वहां शासन किस किस ने किया, कब तक किया, कैसे किया। पहले तो हम वो देख लेते हैं अब, ठीक है जी, शुरू करते हैं। तो 11वीं से 14वीं सदियों तक, from 11 to the 14th century AD, Nepal में जिनका राज था वो किंगडम का नाम था खस मल्ल किंगडम। तो यहां पर खस मल्ल राजा हुआ करते थे, द खस मल्ल किंगडम। और आज का जो Nepal है उसका जो बिल्कुल जो पूरा वेस्टर्न रीजन है ये वही रीजन था, 11 टू 14 सेंचुरी। प्रिंस द्रव्य शाह ने 1559 से 1768 के लिए गोरखा किंगडम की आधारशिला रखी थी। फ्रॉम 1559 टू 1768 एडी यहां पर आया द गोरखा किंगडम, और इसकी आधारशिला रखने वाले राजा थे प्रिंस द्रव्य शाह, जिन्होंने खड़क चीफ्स को हटाया था। पहले राजा इस, अ, एम्पायर के थे द्रव्य शाह और आखिरी थे पृथ्वी नारायण शाह। इन्होंने स्थापित किया और पृथ्वी नारायण शाह जिन्होंने यूनिफाई किया Nepal को, वो आखिरी थे 1743 से 1768 तक। समझ में आया? फिर एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। इन दी एटीन सेंचुरी काफी सारा बिखराव रहा इसमें, उसी के चलते यूनिफिकेशन आएगा जिसको बैस राज कहा गया। बेसिकली छोटी-छोटी प्रिंसिपैलिटीज बन गई, बैस राज कहा गया, 22 प्रिंसिपैलिटीज कहा गया, छोटे-छोटे किंगडम थे। और यूनिफिकेशन ऑफ Nepal की जो प्रोसेस थी उसमें ये सभी बैसे को यूनिफाई कर दिया गया पृथ्वी नारायण शाह के द्वारा, जो मैंने अभी आपको बताया। और वो प्रोसेस को नॉर्मली यूनिफिकेशन ऑफ Nepal ही बोला जाता है, 1744 से 1810 तक। ये समझ में आ गया।
तो ये हमने आपको Nepal की भी हिस्ट्री इसलिए पैरेलल बताई, थोड़ी देर बाद कम्युनिस्टों का उदय और सिविल वॉर की भी बात करेंगे और कैसे प्रिंस ने ही अपने पूरी फैमिली को असॉल्ट राइफल से उड़ा दिया, भून दिया। तो ये यूनिफिकेशन ऑफ Nepal, Nepal के पूरा यूनिफिकेशन की प्रक्रिया 1744 से 1810 तक चलती रही। छोटे-छोटे राज्यों को समाहित किया गया पृथ्वी नारायण शाह के द्वारा, और 1768 से 2008 तक जो माना जाता है उसे हम कहते हैं दोस्तों द किंगडम ऑफ Nepal या किंगडम ऑफ गोरखा या असल हिंदुस्तान। तो इसको कहा गया किंगडम ऑफ Nepal या किंगडम ऑफ गोरखा या असल हिंदुस्तान। ये तीनों ही नाम एक साथ वैलिड माने जा सकते हैं। I hope this is very very clear. और यही पृथ्वी नारायण शाह साहब का जो फाउंडिंग था उनका, वो यही था। वो खुद को गोरखाली मोनार्क कहते थे, राजपूत ओरिजिन के, मीडिएवल इंडिया से। 240 सालों तक ये रहा, काफी लंबा चला। और फिर आप जानते ही हैं कि 2008 में Nepal में मोनार्की ही एबॉलिश कर दी गई और एक रिपब्लिक बना दिया गया। राजशाही को पूरी तरह से निरसित कर दिया गया और गणतंत्र बन गया। मोनार्की होगी तो रिपब्लिक नहीं हो सकता है, रिपब्लिक है तो मोनार्की नहीं हो सकती है। रिपब्लिक का मतलब है those who rule are elected, they are representatives of the public, there is no hierarchical leader, there is no genetically chosen leader कि ये इसका बेटा तो यही चलेगा। People are elected, anyone can be elected, so that is a republic, representation of the public basically. And in monarchy there is no representation of the public, there is a divine right to rule. तो किसी जमाने में कोई एक राजा साहब ने सबको जीत लिया तो अब उनकी औलादें ऐश कर रही है। बेसिक फंडा यही होता है मोनार्की का। आज दुनिया में कहां कहां मोनार्कीज हैं, कमेंट थ्रेड में बताइए हमें दोस्तों, और उनमें से सबसे क्रूएल मोनार्कीज कौन कौन सी हैं वो भी बताइए। तो ये 2008 में आप जानते ही हैं Federal Democratic Republic of Nepal form किया गया। लैंडलॉक्ड है, फर्टाइल प्लेन्स हैं, दुनिया के 10 सबसे ऊंचे माउंटेन्स में से 8 यहीं पर हैं। तो 2008 से Federal Democratic Republic of Nepal exist करता है। संघीय गणतांत्रिक लोकतंत्र या लोकतांत्रिक गणतंत्र Nepal का, बात एक ही है। हालांकि बीच में सिविल वॉर और माओवादियों का झगड़ा और फिर कम्युनिस्टों का उदय, वो अभी हमें पढ़ना है, पर यह आपको पूरा समझ में आ गया। और जो वर्तमान में लागू कॉन्स्टिट्यूशन है वो आया 2015 में। उसी के बाद वहां मधेशी आंदोलन हो गया था और भारत के साथ इनके रिश्ते पूरी तरह से उसके बाद बिगड़ गए और वो जाके चीन की गोद में बैठ गए। जी हाँ, यहीं से वो टर्निंग पॉइंट था। तो ये इतिहास पूरा क्लियर हो गया आपको।
अब अगर ये एक हजार साल का इतिहास पूरा क्लियर है तो इसकी एक स्लाइस में अब हम घुसेंगे एटीन सेंचुरी वाली। पृथ्वी नारायण शाह साहब जब एक्सपैंड कर रहे थे सब तरफ, तो वो फेस टू फेस अंग्रेजों के सामने आ गए। तो फिर अंग्रेजों को लड़ाई लड़नी पड़ी उत्तराखंड के, आज के उत्तराखंड के क्षेत्र में। उन्होंने इनको हरा दिया, ट्रीटी ऑफ सगौली हुई और वहां से ये आज के सारे झगड़े पैदा हो गए। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों समझना। इसी में हम इसी बिंदु पर हैं अभी, we are on Nepal and colonial British. काफी अच्छे ये ऐसी चीजें हैं जो अदरवाइज पढ़ने का मौका नहीं मिलता है कि नहीं। जब Nepal को यूनिफाई किया पृथ्वी नारायण शाह ने, तो वो लेफ्ट और राइट एक्सपांशन में लग गए। सिक्किम उन्होंने ईस्ट में ले लिया, गंडकी नदी और करनाली नदी और उत्तराखंड के गढ़वाल कुमायूं उन्होंने पश्चिम में ले लिए। ईस्ट में वो सिक्किम तक चले गए, सिक्किम Nepal का हो गया, काफी लंबा चौड़ा राज्य बन गया, अभी वो नक्शा भी दिखा दूंगा। और पश्चिम में गढ़वाल, कुमाऊं, उत्तराखंड के क्षेत्र भी और गंडकी और करनाली नदी के बेसिन भी इनके हो गए। ये समझ में आ गया? तो this was the recipe for bringing Nepal directly in clash with the British, क्योंकि दिल्ली से कलकत्ता तक का क्षेत्र उस वक्त अंग्रेजों के कब्जे में आ चुका था 1810 तक। रिमार्केबल इनकी स्पीड से जो आगे बढ़े अंग्रेज भारत में सत्रह सौ सत्तावन के बाद, पलाशी के युद्ध ने उन्हें बंगाल दे दिया और उसके बाद एक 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 करके वो दिल्ली से कलकत्ता के बीच के पूरे क्षेत्र में पांव जमाने लग गए, हुक और क्रुक से। बड़े क्रूअल लोग थे। रॉबर्ट क्लाइव ने जो पहली आधारशिला रखी, बड़ा करप्ट आदमी था। उसके बाद वॉरेन हेस्टिंग से लेके सब ने उसको मजबूती दी और वो पूरा क्षेत्र आया। इसी क्षेत्र में Nepal घुस रहा था, तो उत्तराखंड में ये आमने सामने हो गए। समझ में आ गया आपको? तो दिल्ली और कलकत्ता के बीच के उत्तर भारत के मैदानी इलाके अंग्रेजों के कब्जे में आ चुके थे। सब्सिडरी अलायंस और अन्य चीजों से सारे छोटे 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 साढ़े पांच सौ राजा सरेंडर हो रहे थे एक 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 करके इस क्षेत्र के, और अब इन्हें नेपालियों से लड़ने की आवश्यकता महसूस हुई। The Britishers now felt the need to fight the Nepalese head on. तो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका प्रेजेंस इतना बढ़ गया था कि मद्रास, कलकत्ता, बॉम्बे में स्ट्रांग होल्ड था और इस क्षेत्र में सारे प्लेन्स उनके कब्जे में आ गए थे। तो इन्होंने अवध की अपनी टेरिटरीज को नॉर्थवर्ड्स बढ़ाना शुरू किया था। तो जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, सोचिए एक कमर्शियल कंपनी का भारत पे राज था, ऐसा कभी हो सकता है, लेकिन ऐसा हुआ है। जब इन्होंने अवध को नॉर्थ की तरफ फैलाना शुरू किया, उस वक्त Nepal के भीतर एक जगह है पल्पा, वहां ये नेपाली से आमने सामने हो गए।
ये एक इंडिपेंडेंट टाउन था, नेपाली हार्टलैंड माना जा सकता है, और उस वक्त नेपालियों ने आपत्ति उठाई तो फिर अंग्रेजों को समझ में आया कि अब वॉर करना जरूरी होगा। उसके अलावा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एक सपना था टिबेट के साथ व्यापार करना, लेकिन यह करने के रास्ते में जो रोड़ा बने हुए थे वो थे Nepalese. So the company finally decided कि now it is time to take them on. एक नवंबर 1814 को ब्रिटिश ने Nepal पर युद्ध घोषित कर दिया। So a war broke out between the Britishers and the Nepalese. दो साल तक चलता रहा, बहुत सारे कैंपेन होते रहे, कई लोग मारे गए। और उस वक्त जो ब्रिटिश जनरल था डेविड ऑक्टरलोनी, उसने गढ़वाल और कुमायूं से नेपालियों को खदेड़ दिया। तो 1815 में the British were able to evict the Nepalese from the Garhwal and Kumaon region of Uttarakhand, today's Uttarakhand of course. Yes और नो? फाइनली ये जो एंग्लो नेपालीज वॉर 1814 से 16 का हुआ, उसके बाद Nepal की बाउंड्री लाइन स्थापित की ट्रीटी ऑफ सुगौली ने, जो कि 2 दिसंबर 1815 को हुई, ट्रीटी ऑफ सुगौली। इतने सारे फैक्ट्स फिगर्स में कहीं हमसे टेक्निकल एरर बिल्कुल हो सकती है, जबकि हम कोशिश पूरी करते हैं कि ना हो। अगर हुई हो तो आप प्लीज कमेंट में पॉइंट आउट कर दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो ये जो हुई इसने Nepal की सीमाओं को तय कर दिया दोस्तों, और जो Nepal की सीमाएँ इसके साथ तय हुई उसमें एक मूल शर्त यह थी कि इस संधि ने बोला that Nepal will be required to give up all territories west and east of the present day borders, to surrender entire Terai region and to accept a permanent British resident in Kathmandu. ये उनकी स्टैंडर्ड ट्रिक होती थी अंग्रेजों की। अब जब ये ट्रीटी 1815-16 में हुई, उस वक्त भारत तो अस्तित्व में नहीं था, there was no Republic of India. Today there is a well established Republic of India, one of the biggest powers on earth today, and at that time there was no Republic of India. और इसी ट्रीटी को रीअफर्म किया गया 1923 में ब्रिटिश इंडिया और Nepal के बीच हुई एक और ट्रीटी से। तो 1815-16 की संधि को एक बार फिर से पुनर्प्रशस्त किया गया 1923 में ब्रिटिश इंडिया और Nepal के बीच हुई एक और संधि से।
समझ में आ गया? तो अगर ये ट्रीटी का फिफ्थ आर्टिकल ये कहता है, पांचवा अनुच्छेद, 1816 वाली ट्रीटी की बात कर रहा हूं, उसके जो एग्जैक्ट वर्ड्स थे, the Raja of Nepal renounces for himself, his heir and successor all claim or connection with the countries lying to the west of the river Kali. वहीं आ गए हम घूम के जो आपको पहले बताया था कि जो रिवर काली है उसके पश्चिम पे राजा और उसके उत्तराधिकारी कभी कोई बात नहीं करेंगे, पूर्व का तुम्हारा है। तो उनका वही कहना है कि रिवर काली का उद्गम ये भी तो बता दो, वो इस ट्रीटी में कवर ही नहीं हुआ है। आपको बात समझ में आई? ये ट्रीटी हुई तो थी 2 दिसंबर 1815 को, लेकिन दरअसल इसका जो रेटिफिकेशन अनुमोदन था वो 4 मार्च 1816 को हुआ था, इसलिए इसको 1816 की संधि भी कहते हैं, जबकि ये हुई थी दिसंबर दो हजार पन-, अ, अठारह सौ पंद्रह, दो हजार पंद्रह बोल रहा हूं, 1815 में। तो वेस्ट और ईस्ट का ये झगड़ा उस नदी के स्रोत पर आके रुक गया है। ये समझ में आया आपको? और यही काली नदी Kalapani से होके बहती है। अब इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज और मल्टीपल सोर्सेस को लेके जो झगड़ा है वही टेक्निकल लोगों को बैठकर सुलझाना है। तो इसका प्रिसाइज लोकेशन को लेके ही तो सारा झंझट है। तो वो ट्राई जंक्शन हम कैसे सुलझाएं जब तक इसका प्रिसाइज लोकेशन क्लियर नहीं होगा। इसमें दो पेच और फंसते हैं। टेक्निकल एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि समय के साथ ये नदी हिलती रहती है। <laughs> मतलब ये तो बहुत कठिन काम हो जाएगा। So with time the course of the river has also changed, and historians also say that the British cartographers, they did a lot of mischief and they often kept on moving it in their maps. क्योंकि वो तो मैप पे तो हाथ से ही ड्रॉ होगा ना, तब तो सैटेलाइट तो थे नहीं कि Nepal दावा ठोक देता कि देखो देखो पिक्चर में ये उस वक्त जो कागज पे किसी ने बना दिया, और जिसकी लाठी बस उसका मैप, जिसकी लाठी उसका मैप। समझ में आ गई ना बात? हाँ बस समझदार हो दोस्तों। तो इतने सारे फैक्टर्स के साथ आज हम यहां बीस, 2020 में खड़े हैं। Nepal आज ये कहता है कि सुगौली ट्रीटी के साथ कोई मैप तो थे ही नहीं ना जो दोनों ने साइन किए हों, तो उस वक्त के सारे मैप निकाले जाएं और उनको स्टडी किया जाए तभी पता चलेगा। और 1857 तक ब्रिटिश के सारे मैप काली नदी लिम्पियाधुरा पास के नेपाली क्षेत्र में है ये बताती है, ऐसा Nepal का दावा है। और 1857 से 1881 में अंग्रेजों ने बदमाशी करके उसे अलग जगह दिखाना शुरू कर दिया।
देखिए यहां 1857 पिक्चर में कैसे आया, थोड़ा सा उसको भी समझें। तो भारत में अंग्रेजों की अलग-अलग सेनाएं थीं। देखिए वो ओरिजिनली तो व्यापारी बन के आए थे, तो वो अपने जो बनाते थे फैक्ट्रीज उसमें सिक्योरिटी गार्ड खड़े करते थे। मैं सेवनटीन सेंचुरी की बात कर रहा हूं, जब पहली बार आए थे, सूरत से शुरू की थी कहानी। सिक्योरिटी गार्ड के हाथ में पहले डंडा होता था, फिर धीरे धीरे उनको बंदूकें दिए जाने लगी और वो फैक्ट्रीज के सिक्योरिटी गार्ड इनकी सेना बन गए। So they had the Bombay Presidency Army, the Madras Presidency Army and the Bengal Presidency Army. Mangal Pandey Bengal Presidency Army में थे। ये तीनों अलग अलग सेनाएं थीं। अठारह सौ सत्तावन में जब विद्रोह हुआ सैनिकों की तरफ से, जिसको हम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी कह सकते हैं, तो बंबई सेना और मद्रास सेना में विद्रोह नहीं हुआ था, वो हुआ था बंगाल की सेना में, और इनकी मदद से उनको दबाया भी गया था। तो हमें थोड़ा सा 1857 वाला झगड़ा अंग्रेजों की नजर से यहां पर एक बार देखना पड़ेगा। तो जिसको हम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहते हैं और जिसको अंग्रेज 1857 विद्रोह या म्यूटिनी कहते हैं, ब्रिटिश राज ने उस वक्त क्या किया, पश्चिम Nepal में चार जिले जो तराई क्षेत्र के थे, बांके, बर्डिया, कैलाली, कंचनपुर, वो उस वक्त के Nepal को जंग बहादुर राणा जो प्रधानमंत्री थे उनको लौटा दिए। पश्चिम Nepal के तराई क्षेत्र के चार जिले, क्या किया अंग्रेजों ने, they gifted it to Nepal. कौन से चार जिले दिए थे दोस्तों? बांके, बर्डिया, कैलाली, कंचनपुर। और क्यों दे दिए, ऐसा क्या कर दिया था इन्होंने? उत्तर भारत में इस सैनिक विद्रोह को दबाने में Nepal ने अंग्रेजों की मदद की थी। ऐसे तो बहुत सारे राजाओं ने मदद की थी, सारे लोग कोई मिलके अंग्रेजों से लड़ थोड़ी रहे थे, अंग्रेजों से लड़ने वाले तो कम ही थे, बाकी बहुत सारे लोग तो अंग्रेजों के साथ अलाइन थे। उस वक्त की लॉयल्टीज बड़ी कॉम्प्लेक्स थी, ब्लैक एंड व्हाइट में कुछ भी नहीं था। यह समझ में आ गया आपको? और फिर 1860 में एक ट्रीटी और की अंग्रेजों ने Nepal से, जिसमें ये गिफ्टेड टेरिटरीज को मैप पर डेलिनेट कर दिया गया कि ये सब हमने इनको तोहफे में दिया है, और उस पर साइन हो गए दोनों तरफ के। ये जो ट्रीटी थी इसका जो आर्टिकल थ्री था उसमें यह मेंशन किया गया कि ब्रिटिश इंडिया Nepal की जो पश्चिमी सीमा है वो काली नदी होगी। समझ में आ गया?
और इनफैक्ट कलकत्ता में पब्लिश्ड, अभी क्योंकि मैप्स की ही बात हो रही है, 1837 का एक अंग्रेज मैप मिलता है जिसमें यह पूरा क्षेत्र Nepal में दिखाया जाता है। इसका मतलब यह है कि there was no internal consensus on it during the British, क्योंकि उन्हीं का पब्लिश किया हुआ 1837 के मैप में यह क्षेत्र Nepal में दिखाया गया है। तो इतिहासकार ये सब बातें बताते हैं। समझ में आया आपको? अब थोड़ा मॉडर्न डे पर आ जाए, इसके बाद आगे बढ़े। इसमें आगे बढ़ते हैं तो 1950 में स्वतंत्र Bharat, independent republic of India और Nepal के बीच एक संधि हुई। उस संधि का नाम था dear friends the treaty of peace and friendship. ऐसी होती थी संधियाँ सारी, the treaty of peace and friendship, शांति और मित्रता संधि, भारत Nepal 1950। तब यह कहा गया कि अंग्रेज राज के दौरान जितने भी मैप थे, संधियाँ थी, सब थी, वो सारी की सारी टेक ओवर की जा रही हैं with all the contingent liabilities. उनमें जो भी नीज जिम्मेदारियाँ थी, all the responsibilities inherent in whatever treaties had been signed, they are being taken over as it is by these two countries. ये 1950 की treaty of peace and friendship में भारत Nepal के बीच हुआ। ये समझ में आया आपको? भारत चीन के बीच युद्ध हो गया 1962 में और भारतीय सेना, भारतीय ट्रूप्स आईटीबीपी Kalapani क्षेत्र में थे। Nepal ने कभी ऑब्जेक्शन नहीं लिया, Nepal never objected to it. और इस पूरे मुद्दे को Nepal इग्नोर करता रहा, करता रहा, करता रहा टिल 1998, जब वहाँ की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में यह बड़ा यूजफुल मुद्दा बन गया। और फिर Nepal सरकार ने यह कहा कि Nepal की जो पश्चिमी बॉर्डर है उस बॉर्डर को हमें 5.5 किलोमीटर और पश्चिम में खसकाना पड़ेगा, तभी जाके ये सुगौली संधि के साथ सुमेलित हो पाएगा। इसी को लेके झगड़ा है। I hope this is very clear. और अलग-अलग मैप से पैदा हुआ यह विवाद और बिगड़ जाता है जब महाकाली नदी का शिफ्टिंग कोर्स जियोलॉजिकली समझ में आता है। तो ये तो एक्चुअली साथ बैठ के बात करके कोई रास्ता निकाल के खत्म करना पड़ेगा, उसके बिना नहीं होगा। I hope this is clear. यहाँ पर आपको पैरेलल में रेशम पथ के बारे में बताना भी बहुत जरूरी है, सिल्क रोड। तो जो सिल्क रोड था, रेशम पथ जिसको हम कहते हैं, सेकेंड सेंचुरी में बना, चाइनीज से शुरू हुआ था और सेवनटीन्थ एटीन सेंचुरी तक चला। तो उसने पूरे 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 यूरेशिया रीजन को अफ्रीका तक सारी सभ्यताओं को जोड़ा और बहुत इंटरमिंगलिंग हुई। बीमारियां भी फैली, उस समय भी महामारियां फैलती थी और ट्रेड कॉमर्स जैसे जैसे फैला वैसे वैसे वो महामारियां भी फैलती गई। सिल्क रूट पर या सिल्क रोड जिसको हम बोलेंगे, East Asia South East Asia को, South Asia, Persia, Arab, the complete peninsula, East Africa, Europe, इन सब से जोड़ दिया गया। और इसकी कहानी सिल्क रोड की शुरू होती है हान डायनेस्टी से। तो जो सिल्क रोड बना वो सेकेंड सेंचुरी एडी में हान डायनेस्टी से शुरू होता है, चीन की Han dynasty. Is that clear? वो डायनेस्टी तो बहुत लंबी नहीं चली, लेकिन सिल्क रोड बहुत लंबा चल गया। और चाइना की सभ्यता हो, कोरिया की सभ्यता हो, जापान की सभ्यता हो, भारतीय उपमहाद्वीप की सभ्यता हो, Iran, Europe, Horn of Africa, Arabia, इस पूरे वृहद यूरेशिया और अफ्रीका क्षेत्र को जोड़ने में सिल्क के ट्रेड और साथ में दूसरी बहुत सारी वस्तुओं के ट्रेड ने काफी बड़ा रोल निभाया। बहुत सारे रिलीजन्स फैले, स्पेशली बुद्धिज्म बहुत फैला, सिंक्रेटिक फिलोसॉफीज क्रिएट हुई, ये इसका बहुत बड़ा कॉन। तो सिंक्रेटिज्म का मतलब होता है एकम सत विप्रह बहुधा वदंती। सत्य तो एक ही है, सब लोग अलग-अलग ढंग से उसको व्यक्त करते हैं, तो सबका मिक्सचर हुआ, सबकी अच्छाइयां एक दूसरे को समझ में आने लगी। तो trade always helps build better relations. और प्लेग भी फैलता रहा। जून 2014 में यूनेस्को ने जो चांगान तियानशान कॉरिडोर है उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित कर दिया था। भारत में जो हिस्सा है वो अभी तक हुआ नहीं है घोषित, लेकिन शायद हो जाए। तो ये था सिल्क रोड का महत्व। एक बार आपको सिल्क रोड हम दिखा दें तो दोस्तों ये है सिल्क रोड। सेकेंड सेंचुरी से एटीन सेंचुरी तक अच्छा चला और ये काफी बड़ा व्यापार पथ रहा है, आपके सामने है। मेन रूट हरे में है, अदर कैरेवा रूट लाल में है। भारत का बहुत लाभ हुआ। एशिया, यूरोप, अफ्रीका का इंटीग्रेशन आप इसमें देख सकते हैं। व्यापार करना तो मानव की नियति रही ही है हमेशा से। समझ में आ गया? तो इस प्रकार हमने आपको ये सब बताया। अब हम चलेंगे प्यारे दोस्तों 1962 वॉर एंड द आफ्टरमैथ पर। अभी तक का सब क्लियर? तराई क्षेत्र भी अच्छे से समझ में आ गया, ब्लॉकेड इश्यू पर भी आ रहे हैं बस, और फिलहाल वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने निकले हैं उसको भी देख लेंगे। तो अब हम देखेंगे दोस्तों the 1962 war and the aftermath. अंग्रेजों के साथ Nepal का क्या रिलेशन था वो आपको पूरी तरह से क्लियर हो गया, कोई डाउट तो नहीं है उसमें। जो जो क्षेत्र मैंने आपको अभी बताया वो क्षेत्र सारे क्लियर हो गए आपको। Very good. So let us get down to the next point.
The 1962 war and the aftermath. Kalapani में आईटीबीपी को पोस्ट करने का कारण ही यह है कि 20,000 फीट की ऊंचाई से हमारे सैनिक can keep a bird's eye view from this vantage point, और ये बहुत बहुत यूजफुल है 1962 के वॉर के बाद से। और ये पूरा का पूरा क्षेत्र जो है रफली 372 स्क्वायर किलोमीटर है। आज Nepal इसको encroachment by Indian security forces बोल रहा है, कल नहीं बोलता था। और Lipu Lekh पर जो ट्रेडिंग पोस्ट बना हुआ है भारत और चीन का, उस पर Nepal को अब बहुत सख्त आपत्ति है, चाइना को आपत्ति नहीं है। और चाइना ने इस मामले में, हालाँकि चाइना ने, क्योंकि भारत का वैक्यूम क्रिएट हो गया 2015 के बाद, चाइना ने वो वैक्यूम भर दिया है, लेकिन इस पूरे ट्राई जंक्शन मामले में the official stand of China is तुम लोग अपना अपना देख लो, मैं नहीं हूँ इसमें। This is what their official stand is. पर्दे के पीछे क्या कर रहा है वो तो खैर हम समझ सकते हैं, but at least officially they से कि we are not involve, you decide, you to decide what you want to do. ये समझ में आया आपको? तो ये जो China India trading post Lipu Lekh पे बना, this was one of the earliest trading post between India and China. तो रिलेशंस को नॉर्मलाइज करने की दिशा में उसके बाद और ट्रेडिंग पोस्ट एक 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 करके बने लगे, जैसे हिमाचल प्रदेश में शिपकिला में बना उसके 2 साल के बाद। So the countries try to normalise the relation, जबकि LAC पर स्पार्क आते रहे और भारत ने भी खूब धुलाई चाइनीज की 2 बार की है, ऐसा नहीं है, वो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया है। तो हिमाचल प्रदेश के शिपकिला में और नाथुला में तो 2006 में ही हुआ। तो हम सिक्किम की बात कर रहे हैं, नाकू अलग है, नाथू अलग है। यहां पर 2006 में हुआ, जिसके थ्रू कैलाश मानसरोवर का रूट भी निकलता है, वो भी आज आपको दिखा दिया था मैंने। ये ट्रेडिंग पोस्ट बात चल रही है अभी। I hope this is clear. 2016 में नरेंद्र मोदी जी जब बीजिंग गए थे तो in 2016 Xi Jinping and Narendra Modi had accepted and agreed that the trade volume passing through Lipu Lekh will be hiked. तो बस इतना कहना था और नेपाली भड़क गए कि भाई वो तो हमारा क्षेत्र है, आप लोग आपस में कैसे इस चीजों को तय कर रहे हैं। समझ में आ गया ना आपको? सो, ये 2016 की बात बता रहा हूँ मैं आपको। When Modi visited Beijing, Xi Jinping and Modi decided that border trade will be increased via Lipulekh trading post, and that made Nepal upset.
ग्लोबल टाइम्स अखबार, जो चाइना का ऑफिशियल अखबार मोटे तौर पर लोग मानते हैं, उसने ये कहा कि भाई this is a bilateral matter and China should remain very mindful of the sensitivities of India and Nepal. So that means we are not going to overtly influence anybody. Is that clear? और नए मैप में Nepal ने इन्हीं सब चीजों को उसके नजरिए से दिखाने की कोशिश की है। तो 1962 की कहानी जो शुरू हुई, जब चीनी तिब्बत को पूरी तरह से 1950s में अनेक्स कर चुके थे, entire Tibet had been annexed by the Chinese in 1950s। उसके बाद Nepal ने भारत को इस क्षेत्र में 17 military check point northern border पे बनाने की इजाजत दी थी और उसी के बाद Lipu Lekh पिक्चर में आया था। 1969 में जो Nepal ने इजाजत दी थी 17 बॉर्डर चेक पोस्ट बनाने की उसकी नदर्न बॉर्डर पर, India in 1969 had pulled back all the check post from rest of Nepal, but this Kalapani base remained. वो एक पॉइंट नेपाली आज उठा रहे हैं। समझ में आ गया आपको? काफी बारीक पॉइंट्स हैं, लेकिन टोटलिटी में पढ़ना है तो ऐसे ही देखना पड़ेगा। The very interesting thing in this <laughs> entire story is that India and China are on the same page. तो जहाँ एक और बॉयकॉट चाइना की मांग आ रही है, जहाँ दूसरी ओर चीन लद्दाख में घुस गया, रक्षा मंत्री स्वयं स्वीकार कर चुके हैं कि अब बातचीत से मामला सुलझेगा, वहीं दूसरी ओर Lipu Lekh मामले पर तो यह एग्रीड है कि हमें यहाँ से व्यापार का वॉल्यूम बढ़ाना है। In fact you will be very surprise to know कि यह बात 1954 तक पीछे जाती है। एंड इन 1954 उसके रिकॉर्ड्स हैं that India and China had agreed to allow the Mansarovar Kailash pilgrims to use Lipulekh pass. तो 1954 से कैलाश मानसरोवर के यात्रियों के लिए Lipu Lekh पास को हम यूज करने देंगे, ये एग्रीमेंट मिलता है। तो इससे भारत का रुख और भारत का स्टैंड काफी मजबूत हो जाता है। इस पूरे क्षेत्र पर Nepal अपना टेरिटोरियल क्लेम बनाता है, यह बात भारत और चीन आपस में चर्चारत हैं। 1999 में जसवंत सिंह हमारे minister of external affairs Beijing गए थे, तब उन्होंने चर्चा की थी चाइनीज के साथ। चाइनीज प्रधानमंत्री यानी प्रीमियर वेन चियापो दिल्ली आए थे 2005 में, तब उन्होंने डॉक्टर मनमोहन सिंह से चर्चा की थी। और चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग 2014 में भारत आए थे, तब उन्होंने मोदी जी से चर्चा की थी। So this entire issue has been debated continuously between India and China. समझ में आ गया?
तो अब अगर भारत चीन राजी तो क्या करेगा Nepal? Nepal के पास फिर एक रास्ता बचेगा दोस्तों, और वो है international court of arbitration. Nepal can sue India and China on this, और Nepal जा सकता है permanent court of arbitration the Hague में। There is a permanent court of arbitration जिसमें कोई कंट्री किसी दूसरे पर केस ठोक सकती है। तो सर किसी और कंट्री ने ऐसा किया है? बिल्कुल किया है। फिलीपींस ने स्प्रैटली द्वीपों के ऊपर साउथ चाइना सी के झगड़े में चाइना पर केस किया और जीत गया। The Philippines had filed a case against China in the permanent court of arbitration at the Hague, और फिलीपीन वासी या फिलीपीन वाले ये जीत गए मामला चाइना से। हालांकि उससे चाइना को फर्क नहीं पड़ा। चाइनीज अभी भी स्प्रैटली आइलैंड पर बैठे हुए मस्ती में मिसाइलें और तैनात कर दी और मट्टी लाके और आर्टिफिशियल आइलैंड बनाए जा रहे हैं साउथ चाइना सी में। पूरे साउथ चाइना सी को हजम कर जाने की उनकी इच्छा। ये वर्कआउट होगा नहीं लॉन्ग रन में, सब कुछ बैकफायर हो जाएगा, बट ठीक है, अब चाइना को कौन समझाए, जो समझाने जाता है वो गायब हो जाता है। I hope this is very clear. तो ये कहानी है India and China being on the same page की। I hope आपको कुछ और अच्छे इनपुट्स मिले। अब इंडिपेंडेंट इंडिया और Nepal के बीच कब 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 क्या बातें हुई और Nepal का गृह युद्ध क्या था और 2005 का ब्लॉकेड क्या था, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं। सेशन में मजा आ रहा है आपको तो भैया लाइक करो, शेयर करो, सारी दुनिया तक पहुंचाओ और बोलो संदीप सर जिंदाबाद। हमारी मेंबरशिप स्कीम है यूट्यूब की, जरूर जरूर मेंबर बनिए, आपको बहुत फायदा होगा। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं अगले बिंदु पर, इंडिपेंडेंट इंडिया एंड Nepal. तो क्या देखेंगे भैया इंडिपेंडेंट इंडिया एंड Nepal में? भारत की 2014 तक की पॉलिसी क्या थी? भारत इस बात को बहुत अच्छे से जानता था till 2014 my dear students that, मैं 2014 तक की बात कर रहा हूं और हम अभी फिलहाल बात इस मुद्दे पे कर रहे हैं independent India and Nepal, point eight, clear है ना? टिल 2014 भारत की पॉलिसी बहुत क्लियर थी। जब तक वहां पे राजा का शासन था Nepal में 1960 से 1990 तक तो क्लियर था, लोगों तो कोई अधिकार ही नहीं थे। The Nepalese did not have civil and political rights और fundamental rights etcetera. India knew it very well. King की एब्सोल्यूट रेजीम थी। तो ये जो एब्सोल्यूट रेजीम थी राजा साहब की, उसमें it was not even allowed to discuss this issue of the tri junction. तो उसमें Kalapani, लिम्पियाधुरा, Lipu Lekh इस मामले पर कभी कोई दिक्कत ही नहीं हुई भारत को, क्योंकि कोई बात ही नहीं कर सकता था। यह पूरा मामला ठंडे बस्ते में राजा साहब ने डाल के रखा था। भारत से शांति चाहते थे। लेकिन 1990 में <clears throat> democratic restoration होना शुरू हुआ। तो जैसे जैसे डेमोक्रेटिक रिस्टोरेशन होना शुरू हुआ, people started raising the issues. ये समझ में आया आपको? लोगों ने वो मुद्दे उठाने 1960 के बाद मीडिया ने शुरू कर दिए।
उस वक्त का जो प्रधानमंत्री था Kirti Nidhi Bisht, Kirti Nidhi Bisht had said that King Mahendra 1962 के बाद भारत को मदद करने के लिए ट्राई जंक्शन का एरिया दिए थे, वो कोई भारत का हिस्सा नहीं है। ये समझ में आया? ये इनका दावा उस वक्त था। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स नोट कर लीजिए। 1964 में there was a treaty between India and Nepal, Mahakali treaty. इस क्षेत्र में resource development, hydro power development, 1964 की ट्रीटी, जिसके बाद Nepal में फिर से सुगबुगाहट शुरू हो गई कि भारत Nepal की टेरिटरी में क्या कर रहा है। This was the India Nepal Mahakali treaty 1964। इसमें मैं थोड़ा सा आपसे क्षमा चाहूँगा दोस्तों, मुझसे गलती हो गई, ये डेट 96 की है, माफी चाहूँगा, इसको कृपया 96 कीजिए। Very very sorry about this. So this was the Mahakali treaty 1996। कहीं कहीं दिक्कत होगी तो मैं वहीं ठीक भी कर लूँगा, वेरी सॉरी। मेरे अपने नोट्स पूरे मैं हैंड रिटन बना के रेडी रखता हूँ, नोट्स को मैं रेफर करते चलता हूँ, उसमें कहीं कहीं तारीख पढ़ने में दिक्कत हो सकती है, तो इसको 96 कर लीजिएगा। महाकाली ट्रीटी जो 96 की जब साइन हुई तो Nepal में फिर से एक बड़ा डिबेट शुरू हो गया कि ये पूरा क्षेत्र जो हमारा और यहां आप कौन से हाइड्रो पावर डेवलपमेंट की बातें कर रहे हैं। 1997 में India and Nepal agreed that we will have a technical committee level resolution of all our disputes, क्योंकि ये मामला पूरा तकनीकी है। So we will now appoint technical committees that will look into all these debates and try to resolve all these issues. समझ में आ गया? 2004 में जब डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने, he wanted to resolve these issues by bilateral negotiations. इस डिस्प्यूट को वो शुरुआती दिनों में सॉल्व करने के मूड में थे। एक जॉइंट स्टेटमेंट भी जब शेर बहादुर देउबा जो प्राइम मिनिस्टर थे भारत आए थे 2014 में सितंबर में, तो उस जॉइंट स्टेटमेंट में टेक्निकल कमेटी ने जो काम किया उसकी तारीफ की गई थी। मतलब हम सही दिशा में बढ़ रहे थे और इस मामले को फाइनली हम रिजॉल्व करना चाहते हैं। समझ में आया? I hope this is very very clear.
2005 तक भारत की जो पूरी की पूरी नेबरहुड पॉलिसी थी वो गुजराल डॉक्ट्रिन से चलती थी। समझ में आया आपको? तो क्या थी गुजराल डॉक्ट्रिन? आई के गुजराल जो हमारे प्रधानमंत्री रहे थे 1995-96। So till 2005 there was a very clear imprint of the Gujral doctrine on India's foreign policy, neighbourhood policy. Bharat अपने इमीडिएट नेबर्स के साथ नॉन रेसिप्रोसिटी बेसिस पर रिश्ते सुधारेगा, यह गुजराल डॉक्ट्रिन का मूल मंत्र था। वो डॉक्ट्रिन फिर बाद में छोड़ दी गई। और इसमें एक चीज डॉक्टर मनमोहन सिंह ने जो बाद में की वो ये था कि जितने भी कंट्रोवर्शियल इश्यूज हैं let us maintain the status quo for the time being, क्योंकि उसको जोर जबरदस्ती से रिजॉल्व कर पाना ये किसी के भी बस में नहीं था। And so maintaining status quo यानी कि यथास्थिति बरकरार रखी जाए, आउटस्टैंडिंग इश्यूज जो लंबे समय से झगड़े के चल रहे हैं इंक्लूडिंग विद पाकिस्तान, उनको हम छोड़ दें और जो बाकी एरियाज जहां हम कोऑपरेशन कर सकते हैं, भारत ने अपने सभी पड़ोसियों को बोला वहां हम कोऑपरेशन करना शुरू करें। In 2014 when Narendra Modi became the Prime Minister, this status quo policy was scrapped and a neighborhood first policy was brought. तो नरेंद्र मोदी डॉक्ट्रिन में नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी का काफी बड़ा रोल था। हालांकि उसके नतीजे हमेशा बहुत पॉजिटिव तो नहीं आए हैं, लेकिन इससे हम गाइड हुए हैं। 2015 में इसी नीति के तहत India and China agreed, agreed on what? अभी बताया था थोड़ी देर पहले, कैलाश मानसरोवर बॉर्डर को ओपन कर दिया जाएगा और इसके लिए Nepal से चर्चा तक नहीं की गई। Nepal और भड़क गया। उस वक्त Nepal को लूप से बाहर रखा गया कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए, बॉर्डर खोलने के लिए। Nepal ने दोनों को आपत्ति दी कि भाई आप हमसे बात तो करें। चाइना ने बोला कि भाई ये आपका इश्यू है, आप देखो, मुझे इसमें कुछ भी पढ़ना ही नहीं है। आपको ये समझ में आया? Now in 2015 something else happened. Nepal had just recovered from a 7.9 magnitude earthquake. आपको पता ही है Nepal बड़ा दुर्भाग्यशाली है इन द सेंस कि वो टेक्टोनिक प्लेट की बाउंड्री बिल्कुल Nepal के बीचों बीच से गुजरती है। हिमालय पूरा वही है ना, और वो टेक्टोनिक प्लेट बाउंड्रीज हैं, तो वहां तो you know very well the kind of seismic movement that keep happening which is very dangerous.
और 7.9 रिक्टर स्केल पे क्या होता है आप समझ सकते हैं, डिवास्टेटिंग मतलब इट इज अप्रोचिंग 8, और 9 पर तो विनाश, 10 पर महाविनाश, और 11 पे पृथ्वी के दो टुकड़े हो जाते हैं। ये पृथ्वी के दो टुकड़े, रिक्टर स्केल का मतलब ये होता है, आपको पता है ना, वॉल्यूम इंटेंसिटी जो होती है अर्थक्वेक की 10-10 गुना बढ़ती है हर नंबर के साथ, 1 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, इसमें 10-10 गुना बढ़ती है। तो 7.9 अर्थक्वेक से Nepal अभी अभी निकला था और सितंबर में नया संविधान आया, ठीक है। So they had the new constitution in September after a long civil war. वो अभी सिविल वॉर में पढ़ो, आपके साथ डिस्कस करूंगा। और इसी समय इंडिया ने ब्लॉकेड लगा दिया, ऐसा Nepal का कहना है। हालांकि लगाया तो था, पार्लियामेंट में तत्कालीन मंत्रियों के स्टेटमेंट्स भी हैं, तो अब उसको आप नकार तो सकते नहीं हो, सभी को पता दुनिया भर में विरोध नेपालियों ने किया भारत के खिलाफ। यहां से भारत Nepal के रिश्ते बिल्कुल टूट गए, टूट गए है ना यार, एकदम खटाई पूरी, आप समझ लीजिए कि द होल थिंग बेसिकली उस रिश्ते में खटास आ गया और there was a huge amount of friction and negativity and a sense of impermanence in a relationship that had lasted for several decades, even centuries if I may say so, क्योंकि रूट तो उनका भारतीय सभ्यता से ही रहा। तो इस ब्लॉकेड के चलते अब उनकी लैंग्वेज बदलने लग गई पूरी, समझ में आ गया, क्योंकि वहां पेट्रोलियम जाना बंद हो गया, दवाइयां जाना बंद हो गई और बहुत सारी समस्याएं पैदा हो गई। तो क्यों लगाया होगा? बेसिकली जो नया संविधान आया है उसमें बहुत सारे विरोध वहां मधेशियों ने किए, मध्य देश के निवासी मधेशियों ने किए, जिसमें उनका कहना था, मतलब many aspects of the constitution were not acceptable to them, और शायद भारत समर्थन दे रहा है इसलिए वो ब्लॉकेड लगा रहा है, ये आरोप था। भारत ने इस आरोप से पर्टिकुलरली हमेशा मना किया है। ये क्लियर हो गया आपको? तो अगर ये क्लियर हो गया है दोस्तों तो आपको लेटेस्ट वाला भी सारा फंडा क्लियर है। अब हम बात करेंगे नेपाली सिविल वॉर की। तो Nepal में बहुत ही खूनी गृह युद्ध रहा है 1996 से 2006 तक। तो ये क्या है, और उसके बाद वापस से हम 2015 के ब्लॉकेड पर लौट कर आएंगे। तो we have now come to the Nepalese civil war. Exactly क्या हुआ, कैसे हुआ और किसका नुकसान हुआ और वहां की राजनीति में कैसा परिवर्तन आया। तो जो एक दो स्लाइड्स मैंने पहले सिर्फ स्किम थ्रू की थी, उन स्लाइड्स को थोड़ा डिटेल में भी आपको पढ़ाने का समय आ गया, वो अभी देख लेंगे हम। तो जब हम नेपाली सिविल वॉर की बात करते हैं, गृह युद्ध, बहुत ही ये खूनी गृह युद्ध रहा, हजारों मारे गए और ये चलता रहा 10 सालों तक, 1996 से 2006 तक। समझ गए दोस्तों? ये बेसिकली सीपीएन-एम और Nepal सरकार के बीच लड़ा गया। Communist party of Nepal Maoist, Nepal की साम्यवादी पार्टी, माओवादी, मार्क्सवादी नहीं, माओवादी, communist party of Nepal Maoist, because माओवादी विचारधारा में power flows from the barrel of a gun, versus government of Nepal, इनके बीच में यह खूनी संघर्ष शुरू हो गया। 2001 में जब यह युद्ध चल ही रहा था, उसके बीच में जो रॉयल फैमिली ऑफ Nepal है, हाउस ऑफ गोरखा, उनका जो ऑफिशियल रेसिडेंस है रॉयल हाउस ऑफ Nepal, तो प्रिंस दीपेंद्र बीर विक्रम शाह, ये वाले सज्जन की बात कर रहा हूं मैं, बीच में जो तन के खड़े हैं, असॉल्ट राइफल लेकर उन्होंने परिवार के सारे लोगों को तड़तर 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 भून डाला। प्रिंस दीपेंद्र बीर विक्रम शाह ने कुछ मैरिज को लेकर कुछ प्रसंग था, उसको लेकर विवाद था और वो बहुत ज्यादा नाराज हुए और एक साथ पूरी फैमिली को ही भून डाला, इमीडिएट फैमिली को। It was quite a remarkable and a disastrous situation. और Nepal में राजा को भगवान माना जाता है, तो आप समझ सकते हैं। और उसके बाद इन्हीं को, इन्होंने खुद को भी गोली मार ली, लेकिन वो मरे नहीं 3 दिनों तक। तो जब वो आईसीयू में थे तब उनको अगला राजा घोषित कर दिया गया। मतलब यार ये राजाओं के प्रति प्रेम की भी कोई सीमा ही नहीं है मतलब दुनिया में। तो दोस्तों 2001 में रॉयल फैमिली मैसेकर हुआ, शाही परिवार का हत्याकांड हुआ। क्लियर? प्रिंस दीपेंद्र बीर विक्रम शाह का। और उसके बाद इसी साल 2001 में थोड़ी सी पीस हुई। जुलाई में जो माओवादी थे उन्होंने सरकार के साथ बातचीत करना शुरू कर दी। ये सब हुआ, उसके बाद उनको भी लगा होगा कि perhaps it is time for peace, but the peace talks completely failed and war resumed. फिर से युद्ध शुरू हो गया, घरेलू युद्ध। और इस पूरे युद्ध में वही हुआ जो चीन में हुआ था माओवादियों के समय, जब चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने युद्ध लड़े थे। Urban centers were all under the control of the government of Nepal, rural areas were all under the control of the Maoists. माओवादियों के कंट्रोल में ग्रामीण क्षेत्र थे, सरकार के कंट्रोल में शहरी क्षेत्र थे।
अब ये चलता ही रहा, चलता ही रहा, चलता ही रहा, तो जो राजा मर गए उनके जो भाई थे उनको राजा बना दिया गया था, किंग ज्ञानेंद्र। तो किंग ज्ञानेंद्र इस सिचुएशन से इतने परेशान हो गए थे कि उन्होंने कहा मैं सब कुछ अपने कंट्रोल में ले रहा हूं इंसर्जेंसी खत्म करने के लिए, I am assuming full control of everything in Nepal. Very interestingly, People's Republic of China supported King Gyanendra, it did not support the Maoist rebels. Hu Jintao की सरकार थी, उन्होंने ज्ञानेंद्र को साथ दिया, माओवादियों का साथ नहीं दिया था। लेकिन जब यह हुआ, इन्होंने फुल कंट्रोल लिया, इंडिया, यूके, इन सब देशों ने सारी सप्लाईज रोक दी थी, क्योंकि ऐसा कहा गया था कि ये एक अनडेमोक्रेटिक स्टेप्स है और सप्लाईज वर स्टॉप्ड। समझ में आया आपको? Finally after a very long time in November 2006, नवंबर 2006 में पीस अकॉर्ड हो गया। और ये जो पीस अकॉर्ड हुआ, वहां की अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज, माओवादी रिबेल्स और सरकार के बीच हुआ कॉम्प्रिहेंसिव पीस अकॉर्ड, इसको नाम दिया गया सीपीए, व्यापक शांति समझौता। सिविल वॉर समाप्त हो गया नवंबर 2006 में। 2007 में इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया गया, अंतरिम संविधान, लेकिन उसकी बहुत सारी चीजों पर झगड़े थे। तो 2015 सितंबर में फाइनल कॉन्स्टिट्यूशन आया, अंतिम संविधान। समझ में आया दोस्तों आपको? और ये जो फाइनल कॉन्स्टिट्यूशन आया, इस फाइनल कॉन्स्टिट्यूशन को ही काफी सारा विरोध का सामना करना पड़ा, जिसके बाद ब्लॉकेड आया और जिसके बाद भारत Nepal के रिश्ते बिल्कुल बिगड़ गए। यह कहानी पूरी समझ में आ गई आपको? अब आपको कुछ चित्र दिखाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको जैसे जैसे ये एक एक डिटेल पता चलती है तो एक ग्रिप आती है ना सब्जेक्ट पर, बस वही तो लक्ष्य है तपस्या सीरीज का। ये एक simplified version of this region है, अच्छे से देखो। ट्राई जंक्शन अब आपको बहुत अच्छे से, Kalapani 1962, आईटीबीपी पेट्रोल, नदन में 17-18 इनके चेक पोस्ट बनवाने दिए थे राजा ने, सब हट गए, Kalapani का नहीं हटा। अब सब जोड़ जोड़ के देखो दिमाग में, नदी का वेस्ट और नदी का ईस्ट, उसी को लेके झगड़ा। इनका आरोप कि आपके नए नक्शे में आपने ये काली नदी पे से नाम क्यों हटा लिया? क्या इसलिए हटा लिया कि आपको पता है कि उसके आगे का हिस्सा हमारा है? भारत का कहना है कि दिस इज एब्सोल्यूट रबिश, ऐसा कुछ भी नहीं और ये पूरे झूठे दावे हैं। उसी हमारे नए नक्शे में जूम इन किया है हमने और आपको बताया है कि झगड़े वाला रीजन कौन सा है। ये है ना भैया, ये वो क्षेत्र है, ये Nepal का दावा है कि वो कुठी यांगती से शुरू होता है तो उसका ईस्ट हमारा है, तो आप हट जाइए। भारत का कहना है झूठ।
ये वो border road, route one, route two, route three, Kailash Mansarovar तक के रहा। आप में तो कोई होकर आया है? कैसा रहा आपका अनुभव? शेयर कीजिए कमेंट्स में, बड़ा मजा आएगा सुन के, बड़ा हेवनली एक्सपीरियंस होगा। उद्गम है स्पिरिचुअलिटी का कैलाश मानसरोवर। ये हमारी नदियां और उनके बेसिन्स। सुनो तो गंगा ये क्या सुनाए कि मेरे तट पर, Nepal की नदियां वो लोग आए। अब इसको अच्छे से समझ लीजिए। तो अभी तक मैंने आपको जो पढ़ाया उसमें आपको ये बताया कि 2017 में 15 में फाइनली इनका संविधान आया। आज Nepal communist party NCP rule कर रही है Nepal पे, और ये सभी पार्टियों के विलय से 2018 में बनी थी दोस्तों, सीपीएन और सीपीएन की मदद से। लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव यानी लोकसभा में, नेशनल असेंबली यानी कि राज्यसभा में, और सभी प्रोविंशियल असेंबली में। खड़ग प्रसाद शर्मा ओली प्राइम मिनिस्टर हैं 2018 से, और जो पूर्व प्रधानमंत्री है पुष्प कमल डहल प्रचंड, वो ये दोनों के दोनों चेयरमैन के रूप में सर्व करते हैं। फेडरल पार्लियामेंट Nepal की जो है ये द्विसदनीय व्यवस्था है, सुप्रीम लेजिस्लेचर है, 2018 में संसद बनी है। अपर हाउस है राष्ट्रीय असेंबली, लोअर हाउस जो वहां का लोकसभा है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स। ये आपको मालूम होना चाहिए क्योंकि इस विवाद में ये सारी चीजें, एवरीथिंग is fair game, कुछ भी पूछा जा सकता है। समझ में आया? लोअर हाउस में 275 मेंबर पांच-पांच साल के लिए, और उसमें से एनसीपी के पास 174 है और नेपाली कांग्रेस के पास 63 है। तो आज जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना है वो Nepal कम्युनिस्ट पार्टी अपने दम पे नहीं कर सकती। समझ में आया? अभी जो हड़बड़ी मची हुई है। और अपर हाउस में 59 मेंबर्स हैं तीन, अ, छह साल के लिए, बिल्कुल हमारे राज्यसभा के ही जैसे। वहां पर Nepal कम्युनिस्ट पार्टी के पास 50 मेंबर हैं, एनसी के पास 6। यह है वहां की राजनीतिक परिस्थिति, यह आपको मालूम होना बहुत जरूरी है। उसी पे से वो अगला पॉइंट समझ में आएगा जो मैं कवर करने वाला हूं, ठीक है। एक बार फिर से सब कुछ देख लीजिए। गोरखा एम्पायर, अंग्रेजों से लड़ाई, ऊपर का नया नक्शा हमारे नक्शे के जवाब में, भारत के नक्शे के जवाब में, और ये 2015 के ब्लॉकेड का इशू। ये जितने भी हैश मार्क वाले क्षेत्र हैं, ब्लैक हैश मार्क, ये, ये जो काले काले हैश मार्क लगे हुए हैं, मधेसी राज्य विद इन Nepal की मांग, जो ब्लू है उसमें लिम्बुवान ऑटोनॉमी डिमांड, थारूहाट, तो ये चलता रहता है। ये अलग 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 प्रकार की मांगे हैं जो चल रही हैं। अब इसमें थारूहाट और मधेसी दोनों ओवरलैपिंग है, ये झगड़े हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, और मधेसी लोगों का भी अपना लंबा चौड़ा बैकग्राउंड है। ये तराई क्षेत्र, भारत में सिल्क रोड और ये उनकी धमकी और ये Nepal का पूरा पर्सपेक्टिव और ये सीआईए का मैप, ठीक है। बहुत अच्छा रेलेवेंट कंटेंट बड़ी मेहनत से टीम इकट्ठा करती है, आप इसको अच्छे से यूज कीजिएगा। तो दोस्तों ये फाइनल संविधान इनका बन चुका है, ठीक है, यहां तक क्लियर पूरा। अब जब हम बात करते हैं 2015 के ब्लॉकेड की, वही है ना अगला पॉइंट हमारा, तो we have come to the 2015 blockade now. उसके बाद तुरंत constitutional amendment and finally summary और लेक्चर हमारा कंप्लीट। तो इंडिया चाइना और इंडिया Nepal पर मैंने आपको मैक्सिमम पॉसिबल माइक्रो इनपुट्स दे दिए कि इसके बाहर से तो कोई पूछ नहीं सकता। अब इस पे से डिटेल आंसर वगैरह बन सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से बनाएं और कमेंट थ्रेड में बताते चलें नई नई चीजें, और जो हमसे मिस हो गई हों वो आप ऐड कर दीजिएगा, एक दूसरे से सीखने में कोई दिक्कत नहीं है। So now we come to the 2015 blockade. 2015 में जो पूरा भारत से जाने वाला सामान, ब्लॉकेड का मतलब ही होता है आपने पूरे सामान की आवाजाही पर रोक लगा दी। सारा पेट्रोल भारत से जाता था, इस ब्लॉकेड के बाद वो चीन से जाने लगा। देखिए भारत का नुकसान तो हुआ है। तो इसके थोड़े बैकग्राउंड में चले अपन। एटीन्थ सेंचुरी से ही, 18वीं सदी ईस्वी से ही Nepal के जो शाह थे, शाह रूलर्स थे, उन्होंने भारतीयों को हमेशा एंकरेज किया कि आप पूर्वी तराई में आके सेटल हो जाइए। जितने भी न्यू सेटलर्स आएंगे भारत से, तब तो अंग्रेजों का शासन था और अंग्रेज प्लस दूसरे राजाओं का, तो भारतीय यहां से वहां जा सकते थे, पासपोर्ट सिस्टम, वीजा सिस्टम तो होते ही नहीं थे पहले। जितने भी नए सेटलर्स आएंगे उनको पूर्वी तराई रीजन में हम सेटल होने के लिए विशेष सब्सिडीज देंगे। ये शाह शासकों ने Nepal के बोला। हजारों हजारों भारतीय वहां पर शिफ्ट हुए। तो जो मधेशी लोगों को कहा जाता है दोस्तों, ऐसा कहते हैं कि वो तराई क्षेत्र में रहने वाले इंडियन एंसेस्ट्री के लोग हैं, भारतीय मूल के लोग हैं बहुत सारे, जो तराई क्षेत्र में उस वक्त मिल रही सब्सिडीज और दूसरे सांस्कृतिक और पारिवारिक कारणों से जा जाके बस गए थे। समझ में आ गया? उसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी, मारवाड़ी, वहां के तराई के स्थानीय इंडिजिनस लोग सब शामिल है उसमें, सब शामिल है। Nepal के संदर्भ में हम अगर बोलें तो मधेश का मतलब है साउथ ऑफ शिवालिक हिल, ठीक है, वो मैंने आपको इसीलिए वो हिमालय का चार्ट दिखाया था। मधेश मध्य देश पे से निकला, ऐसा एक दावा है, south of the Shivalik hills. Nepal की तराई लगभग 23% है वहां के भूभाग का, लेकिन लैंड एरिया तो ओनली 23% है, पॉपुलेशन मोर देन 48% वहां पे रहती है, क्योंकि ऑब्वियसली ये ग्रासलैंड रीजन है, यहां रहना आसान है कंपेयर टू माउंटेनस रीजन। समझ में आया आपको? यहां पर अलग-अलग राज्यों की, मधेशी राज्य की मांग हुई है, लिम्बुवन ऑटोनॉमी की मांग हुई है, थारूहट की मांग हुई है, मतलब टेंशन्स तो रहे ही हैं हमेशा से। And the state of Nepal has been grappling with those tensions.
जब संविधान 2015 का आया तब ऐसा कहा गया कि बहुत सारे मधेशी लोगों को उसके बहुत सारे प्रावधानों से बहुत सारी दिक्कत थी, समझ में आया आपको? और इसलिए भारत पर्दे के पीछे से उनको सपोर्ट देने के लिए ब्लॉकेड लगाता चला गया कि Nepal पे दबाव हो और वो प्रावधान बदल जाएं। India has refuted everything, Nepal has refuse to believe the refutations. तो भारत रिफ्यूट करता रहा, Nepal बोलता रहा बिल्कुल भी नहीं, साफ दिख रहा है कि आप ही ने ब्लॉकेड लगाया है, क्योंकि आप चाहते हो कि हमारे संविधान में कुछ परिवर्तन हो तो इंटरनल मैटर में आप दखल दे रहे हो। भारत का कहना है कि हमने थोड़ी इन्फिल्ट्रेटर्स भेजे मधेशी लोगों में जो जाके कर रहे हैं, बल्कि मधेशियों ने खुद हमारी सप्लाईज को ब्लॉक कर दिया। तो हम क्या कर सकते हैं उसमें? हम दवाइयां नहीं भेज पा रहे हैं, पेट्रोल नहीं भेज पा रहे हैं, what can we do if they are stopping our trucks? बात समझ में आई? फाइनली इसी साल, वर्किंग फ्रॉम होम के बहुत सारे पर्क्स हैं, मैं हमेशा बोलता हूं दोस्तों, 28 अक्टूबर इसी साल यानी 2015 में पहली बार Nepal ऑयल कॉरपोरेशन ने पेट्रो चाइना के साथ अनुबंध कर लिया, जो पूरा भारत के साथ चलता था। Nepal ने चीन की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया और उसके बाद तो relationship has gone downhill to such an extent कि आज वहां से जिस तरह के स्टेटमेंट्स भारत के लिए आ रहे हैं और सोशल मीडिया पे जो गाली गलौज चल रही है वो देख के मुझे खासतौर पे बहुत दुख होता है। हम कितने भी इस पीस ऑफ लैंड को लेके आपस में भिड़े रहे हैं, सोशल मीडिया पर इतनी लड़ाइयां चल रही हैं नेपालीज और इंडियंस के बीच में, वो अच्छा नहीं लगता देख के। रिश्ते बहुत पुराने हैं और कहीं ना कहीं तो हमको थोड़ा सा खुद को रिस्ट्रेन करना चाहिए। एनीवे, तो ये आपको पूरी कहानी 2015 ब्लॉकेड की समझ में आ गई। और यहां से चाइना ने बड़ा स्मार्टली अपना जाल बुनना शुरू कर दिया और आज Nepal पूरी तरह से चाइना के साथ अलाइन हो चुका है। लैंडलॉक कंट्री है तो इसलिए Nepal को दुनिया भर की सिंपथी भी मिलती है। Landlocked countries always get sympathy from the United Nation. United Nation का हमेशा से यही कहना रहा है कि जो पूरी तरह से लैंडलॉक कंट्रीज हैं उन पर कोई दादागिरी नहीं करेगा, क्योंकि वो तो अमानवीय हो जाएगा। और इसलिए यूएन की तरफ से भी Nepal को ही सिंपथी मिली है भैया, याद रखिएगा मेरी बात। अब ये जो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं खड्ग प्रसाद ओली जी, वो क्या है, और इसी के साथ हम इसको समराइज भी कर देंगे। तो आज हम जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वगैरह देख रहे हैं, मतलब अब मैं सीधे सीधे प्रेजेंट डे में चला आया हूं दोस्तों, कि अब Nepal की सरकार का रुख भारत के प्रति क्या हो गया है। बड़ा दुख होता है देख के, और इस चीज को शांति से डिप्लोमेसी से सुलझा लेना चाहिए दोनों सरकारों को, बहुत जरूरी है दोनों के लिए। फायदा चीन का हो रहा है। तो अभी जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात चल रही है, Nepal ये कह रहा है कि for many years I have been requesting you कि let us sit down and settle this Kalapani issue once and for all. वो झूठ बोल रहा है क्योंकि Nepal ने ये मांग 1998 के बाद से ही की है, उसके पहले नहीं की, लेकिन Nepal का ये कहना है तो ठीक है। 2019 के भारत के नए मैप के बाद Nepal की राजनीति में literally they have been able to set fire to it, क्योंकि उससे डोमेस्टिकली फायदा बहुत हो रहा है राजनेताओं को Nepal में। और Nepal वही बोल रहा है कि आपने कैलाश मानसरोवर को वाया Lipu Lekh जो मेटेलिक रोड शुरू कर दी, मतलब पक्की सड़क, वो हम कैसे स्वीकार कर लें। इसीलिए 20 मई 2020 को जब 5-6 महीने की बातचीत से कोई नतीजा नहीं निकला, Nepal ने अपना खुद का नया मैप जारी कर दिया। और इस नए मैप में Nepal का कहना है कि ये पूरा क्षेत्र लिम्पियाधुरा, Lipu Lekh, Kalapani सब कुछ हमारा, मैं आपको दिखा चुका हूं मैप। भारत ने स्पष्ट कहा कि भाई I mean this is nonsense, I mean you can claim anything, मतलब ऐसे तो कल को आप बोलोगे कि नहीं नहीं वो ट्राई जंक्शन तो इंदौर तक आता है, भोपाल तक आता है, ऐसा भारत सरकार ने नहीं कहा, ऐसा मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूं। तो this is utter nonsense, how can you issue just a map and claim anything. तो अब ये नया मैप देश का है, तो ये चाहते हैं कि पूरा पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट Nepal में हो, Nepal के संविधान में, और इस नए मैप पर संसद की पूरी मुहर लग जाए। ये KP Sharma Oli के लिए डिफिकल्ट काम हो गया है, क्योंकि संविधान के मुताबिक 2/3 मेजॉरिटी की उनको आवश्यकता होगी। 275 मेंबर हैं उनके हाउस ऑफ रेप में, लोअर सभा लोकसभा में उनकी। ओली जी के पास 174 है और वहां की कांग्रेस के पास 63 है, तो ये अप्रूव हो जाएगा। लेकिन उन्होंने कांग्रेस के साथ इसीलिए दोस्ती कर ली और उसको मना लिया। अब क्योंकि ये नेशनलिज्म का मुद्दा आ गया है, इसलिए किसी की भी अब हिम्मत नहीं है उसमें कि इसके खिलाफ जाए। तो ये 174 और 63 मिलकर 275 में से 2/3 हो जाएगा। तो ये फटाफट फटाफट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाकर इस मामले को, उस नक्शे को एक फाइनल सरकारी मोहर, कॉन्स्टिट्यूशनल मोहर लगाने की फिराक में है। अगर वैसा होता है तो भारत के लिए बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि फिर ये मामला और गंभीर हो जाएगा। So that is why diplomacy top gear में चल रही है, उसके नतीजे तो आए नहीं। Foreign secretary level talks continuously होने की कोशिश की गई, लेकिन Nepal बार बार ये कह रहा है कि पहले तो हम कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड तो कर लें, क्योंकि ये करके वो अपनी लीगल पोजीशन पहले डोमेस्टिकली मजबूत कर रहा है कि फिर बाद में क्या बोलेगा कि भाई हमारे तो संविधान में ही है, हम कैसे हटा लें इसको, तो आप तो मान लीजिए कि ये तो हमारा ही क्षेत्र है। आपको समझ में आ रहा है ना गेम क्या खेला जा रहा है, कितना सफल होंगे ये तो समय बताएगा।
और इस पूरे मामले को पोस्टपोन करो, ऐसा भारत की तरफ से शांति से रिक्वेस्ट की गई है कि क्यों ये अमेंडमेंट की जल्दी मचा रहे हैं आप लोग। लेकिन Nepal ने मन बना लिया है, ओली साहब बिल्कुल क्लियर हैं कि हमें तो ये करना है। पीछे से चाइना का इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं शायद रहा हुआ हो सकता है और अपर हाउस से भी ये करवा लेंगे ऐसा लग रहा है। तो ये ड्रास्टिक स्टेप इसीलिए है क्योंकि उनके ऊपर भी डोमेस्टिकली बहुत प्रेशर है और ये कहानी इस तरह से आगे बढ़ रही है। इस बीच आर्मी चीफ जनरल नरवणे ने भी ये कहा कि Nepal ये जो कर रहा है हमारी नई सड़क का पूरा का पूरा विरोध, ये किसी और के कहने पे कर रहा है, उस पे Nepal और भड़क गया कि भाई how dare you say such a thing, क्या हमारी अपनी सोच नहीं है? तो ऐसे स्टेटमेंट्स कई बार काउंटर प्रोडक्टिव हो जाते हैं। तो दोस्तों अब बस फाइनल समरी बची है। तो फाइनल समरी के लिए सेशन में मजा आया आपको? बारीकी से चला, स्लोली चला, ताकि हर बच्चा साथ में चल पाए, समझ सके। बच्चे से मेरा मतलब है हर लर्नर जो प्रोफेशनल्स हमारे साथ पढ़ रहे हैं, दिल पे नहीं लेना यार, ऐसा थोड़ी दिल पे लिया जाता है। <laughs> So in the final summary I will use all the maps and the charts to summarize it for you. So this is a trilateral situation. Xi Jinping और ओली साहब आपको दिख रहे हैं। भारत चाहता है अच्छे रिश्ते हों। चीन का दखल अब इतना ज्यादा बढ़ गया है कि अब कई साल लगेंगे चीजों को नॉर्मल करने में। अ सिंप्लीफाइड मैप। तो तीन रास्ते जो चलते हैं मानसरोवर के लिए, ये है पहला रास्ता, ये है दूसरा रास्ता और ये है तीसरा रास्ता। समझ में आ गया आपको? आखिरी रास्ता, एक मूवी का नाम था। क्लियर? उसमें जूम इन किया है, क्लियर? ये चीनी अखबार, नेपाली अखबार की क्लिपिंग है और वो भारत का एक्चुअल नक्शा है। जूम इन किया है, the new map. Nepal's claim कि ये हमारा क्षेत्र है। नया road, route one and route two, river basins, Nepalese rivers, today's political situation in Nepalese parliament, the end of the royal family, overall LAC, empire of the Gorkhas, Nepal को नयो नक्शो, political map of Nepal, 2015 blockade issue, ये भी क्लियर हो गया होगा। यहां से रिश्ते बिगड़ना शुरू हुए थे। तराई क्षेत्र और ये भारत का क्षेत्र, सिल्क रोड 1800 साल चला भैया, और ये Nepal की सरकार का ऑफिशियल स्टेटमेंट। इसको आप पढ़ेंगे तो समझ में आ ही जाएगा आपको। ये सारे पॉइंट वाइज जो नेपाली दावे हैं वो आपके सामने हैं, ठीक है। वो अपना जो केस बना रहे हैं, बारीकी से जिसको पढ़ना हो पीटी ऐप में आज PDF रिलीज हो जाएगा, पढ़ लीजिए।
सीआईए का मैप जो भारत को बताता है कि भैया ये पूरा क्षेत्र भारत का है। तो PDF डाउनलोड करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये वीडियो भी ओपन हो जाएगा। मेंबरशिप हमारे यूट्यूब पर जरूर ले लीजिएगा दोस्तों, बहुत ही शानदार आपको वहां सर्विसेज मिल रही हैं और IAS ACADEMY के कोर्सेज भी आपके लिए रेडी हैं। आज की हमारी गवर्नमेंट स्कीम में हम आपके लिए ये तीन स्कीम्स लेकर आए हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी की global initiative of academic network Gyan, impress scheme, imprint India. ये सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। इस PDF में नीचे ये जो आपको लिंक दिख रही है, आप क्लिक करेंगे तो आपको हमारा डेली Current अफेयर के सारे वेब पेजेस मिल जाएंगे, तो उसको आप वैसे यूज करें। ये कंटेंट आप ही के लिए है, डाउनलोड कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए। ज्ञान, इम्प्रेस स्कीम, तो ये सभी अलग अलग योजनाएं हैं। तपस्या में हम इसको इस तरह से कवर कर रहे हैं, होपफुली आपको बहुत फायदा होगा। यशवंत राजकोट से, आशीष हनौतिया इंदौर से, अंकिता अरोरा अहमदाबाद से तपस्या में जुड़ी हुई हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल, अच्छे से पढ़ें, हमेशा सफल हों। इम्प्रिंट इंडिया एमएचआरडी की तीसरी स्कीम। ऐसी हम सैकड़ों सैकड़ों स्कीम इसमें भी कवर कर रहे हैं, लेकिन जो एक ही बार में करना चाहते हैं आप मास्टर PDF परचेस कर लें। लैपटॉप पीसी पे पढ़ने के लिए परफेक्ट है, 500 पेज का ये PDF है, इंग्लिश में, बहुत बहुत यूजफुल। और आज हम 500 क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं, 10 10 10 10 करके आपको इतने शानदार क्वेश्चंस हमने दे दिए। जो इन क्वेश्चंस को ऑनलाइन बड़ी ब्यूटीफुल क्विज फॉर्मेट में सॉल्व करना चाहते हैं, इस पर क्लिक कर देना, ऐसी 50 Quizzes खुल जाएंगी और आप आराम से ऑनलाइन सॉल्व कीजिए, जितनी बार चाहें उतनी बार सॉल्व कीजिए। ये सब सर्विसेज आपके लिए। रोहित कुमार देहरादून से, राव नलावड़े महाराष्ट्र से, देवेंद्र त्यागी राजस्थान से। पढ़िए और जीवन में सफल होइए दोस्तों, आपको हमारा आशीर्वाद है। ये आज के 10 questions. I hope all these help you in various exams, not just UPSC. इसी के साथ अब हम सेशन को कंप्लीट कर रहे हैं। अभी तक के हमारे जो स्पेशल सेशंस हैं ये सब हो चुके हैं, ये सारे लिंक्ड हैं वीडियो के साथ, किसी को भी क्लिक करोगे रेलेवेंट वीडियो ओपन हो जाएगा। तो बस पढ़ो और जीवन में सफल हो जाओ। मेरी तरफ से अब इतना ही प्यारे दोस्तों, I hope आपको बहुत आनंद आया, मुझे भी आया। मैं स्पेशली बड़ा स्लो चला, टेक्निकल चीजें धीरे धीरे बताई ताकि आपके नोट्स अच्छे से बने, दिमाग में चीजें अच्छे से बैठें। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। अगले सेशन के लिए बहुत जल्दी फिर मिलेंगे। नमस्ते, जय हिंद।